तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के एक और महामैराथन क्लास में। जी हाँ, आज का ये वीडियो जो है ना, आज का ये वीडियो भी मैराथन वीडियो होने वाला है। किस चीज़ का? तो टेंथ क्लास के Non Hindi का। जी हाँ, Non Hindi का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ना आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, यानी कि Non Hindi के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये मैराथन वीडियो है, मैराथन क्लास है, ठीक है। यानी कि थोड़ा सा ये लंबा क्लास चलेगा, लेकिन सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग Non Hindi का कंप्लीट करेंगे, जिसको हम लोग अहिंदी भी कहते हैं या फिर किसला हिंदी भी कहते हैं। जितने भी उर्दू वाले स्टूडेंट होते हैं ना, उनके लिए जो हिंदी है उसको Non Hindi कहा जाता है, ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के Non Hindi का टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, मतलब कि Non Hindi का जो बुक है ना किसला हिंदी, हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करेंगे और मात्र आज के इस एक वीडियो में पूरा Non Hindi का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। मतलब कि आप लोग के फाइनल एग्जाम में जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ना, वो इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से देखने को मिलेंगे। इससे बाहर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही नहीं। जो भी आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो इसी वीडियो से रहेंगे। तो ये चीज़ ध्यान में रखते हुए आप लोगों को वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखना है और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोग को कमांड करना है। एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, मिस नहीं करना है, ध्यान से देखना है अंत तक, ठीक है ना। और ये बात ध्यान में रखिएगा कि अभी देखिए ट्वेल्थ वालों का एग्ज़ाम हुआ है, जितना भी मैं कराई थी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव, उसी से फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। बहुत बढ़िया रिव्यू रहा है, मतलब दिल खुश हो गया। आप लोग कमेंट भी देख सकते हैं अगर आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा है तो, हमारे कमेंट बॉक्स में अभी भी कमेंट है तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो वही चीज़ मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ, अभी आप लोगों का एग्ज़ाम Non Hindi का नहीं हुआ है तो उससे पहले ही मैं आप लोगों को ये बात बता देना चाहती हूँ कि जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है ना Non Hindi का, उसके एक दिन पहले रात में ये पूरा कंप्लीट वीडियो देख कर जाइएगा। मतलब कि आज ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, देखिए इसको कम से कम दो तीन बार देखिए और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप कमांड कर लीजिए, एक भी एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिस मत कीजिए। लेकिन उसके साथ साथ जिस दिन आप लोग का एग्ज़ाम है Non Hindi का, उसके एक दिन पहले या फिर आप अपने एग्ज़ाम के छः सात घंटा पहले भी इस वीडियो को पूरा देख कर जाइएगा, यानी कि सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का रिवीजन करके जाइएगा ताकि सारा क्वेश्चन आप लोग के माइंड में ताज़ा हो जाए और फिर आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़ कर ना आए। हालांकि टेंथ क्लास के Non Hindi के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो मैराथन वीडियो है ना, अगर आप लोग उसको नहीं देखे हैं तो उसको भी ज़रूर देख लीजिए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। टेंथ क्लास के उर्दू का, टेंथ क्लास के उर्दू का मैं बोल रही हूँ, टेंथ क्लास के Non Hindi का, यानी कि अहिंदी जो है ना, इसका पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन, रिटर्न क्वेश्चन होता है ना, उसको एक ही वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा चुकी हूँ। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिएगा, उससे आप लोग का सब्जेक्टिव क्लियर और आज के इस वीडियो से ऑब्जेक्टिव क्लियर, तो फिर टेंशन किस बात का, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए जब इतना मेहनत किया जा रहा है तो आप लोगों की भी तो जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करें। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार कर दें और जितना ज़्यादा हो सके, जितना दिल चाहे आप लोग उतना बार शेयर करें, कोई दिक्कत नहीं है। अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितने भी आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन रिश्तेदार वगैरह हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। So now without any delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और चैप्टर वाइज है। Class tenth non Hindi chapter one का सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। इसी तरह चैप्टर टू का, चैप्टर थ्री का चैप्टर वाइज होगा और हर एक चैप्टर का हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करके पूरा नॉन हिंदी का बुक कंप्लीट करेंगे। पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मात्र इस एक वीडियो में कंप्लीट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो स्टार्टिंग में ही लाइक शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है। देखिए सबसे पहला सवाल आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। सबसे पहले चैप्टर का पहला सवाल है, पहला प्रश्न, प्रश्न नंबर वन कि तू जिंदा है तो किस विधा की रचना है, यानी कि तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन करिए जो रचना है ये किस विधा की रचना है। ऑप्शन ए में है कविता, बी में है कहानी, सी में है निबंध और डी में है एकांकी। तो आप लोगों को पता है कि तू जिंदा है तो ये एक कविता है, तो वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। सही उत्तर क्या होगा? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए कविता, ठीक है। ये बहुत आसान क्वेश्चन है। दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए दूसरा सवाल पूछा जा रहा है कि तू जिंदा है तो कविता में जीवन का कौन सा दृश्य प्रस्तुत है। ऑप्शन ए में है गहरे जीवन के राग का, बी में है उत्साह का, सी में है गहरे जीवन के राग एवं उत्साह का और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब, जी हाँ बिल्कुल, option number C is the correct answer, गहरे जीवन के राग एवं उत्साह का जो है ना दृश्य प्रस्तुत किया गया है तू जिंदा है तो इस कविता में। तीसरा क्वेश्चन ऑन the screen है कि कवि शंकर शैलेंद्र तू जिंदा है तो कविता में देशवासियों को क्यों संगठित होने की बात करते हैं। ऑप्शन ए में है आज़ादी प्राप्ति के लिए, बी में है जुलूस निकालने के लिए, सी में है धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाने के लिए और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो कवि शंकर शैलेंद्र जो हैं तू जिंदा है तो कविता में देशवासियों को संगठित होने की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाया जा सके। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि कवि मनुष्य को कैसा जीवन जीने की प्रेरणा देता है। तो जिंदा है तो कविता के जो कवि हैं वो कवि मनुष्य को कैसा जीवन जीने की प्रेरणा देते हैं। ऑप्शन ए में है हौसले और उत्साहपूर्ण, बी में है अतीत को याद करो, सी में है मौत से मत डरो, मौत से डर डर कर, और सी डी में है समय का दुरुपयोग कर। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हौसले और उत्साहपूर्ण जीवन जीने की प्रेरणा कवि देते हैं Shankar Shailendra. Question number five है कि तू जिंदा है तो कविता में जीवन के किस पक्ष का वर्णन है। ऑप्शन ए में है निराशावादी, बी में है आशावादी, सी में प्रेरणावादी और डी में है साम्यवादी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B is the correct answer, आशावादी पक्ष का वर्णन किया गया है तू जिंदा है तो कविता में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि तू जिंदा है तो डैश डैश द्वारा रचित पाठ है, मतलब किसके द्वारा ये कविता लिखा गया है। तो Shankar Shailendra, option number D में दिख रहे हैं, धीरे से टिक करना है आपको। देखिए जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता है सबसे पहले उस क्वेश्चन का आंसर मतलब उस क्वेश्चन को बनाना होता है। तो जो जो क्वेश्चन का आंसर पता है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, आराम से आप लोग टिक कीजिए, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता होगा क्योंकि आज के इस वीडियो में सारा ऑब्जेक्टिव जो कंप्लीट करा रही हूँ मैं, इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये पूरा वीडियो देखिए बिना स्किप किए, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि चमन का अर्थ है, चमन का अर्थ होता है फुलवारी, ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, ये हो जाएगा सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि कौन सी कविता गहरे जीवन के राग और उत्साह को प्रकट करती है? तो तू जिंदा है तो ये जो कविता है गहरे जीवन के राग और उत्साह को प्रकट करती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि हमारे कारवा को किसका इंतज़ार है? तो हमारे कारवा को मंजिलों का इंतज़ार है। पूरा चैप्टर तो मैं आप लोगों को पढ़ाई ही हूँ, अभी ये सिर्फ चैप्टर नंबर वन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सोचिए दस पर हम लोग आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि तू जिंदा है तो ज़िंदगी की डैश में यकीन कर, यानी डैश खाली जगह पर क्या रहेगा? तो जीत, जीत रहेगा। Option number C is the correct answer. तू जिंदा है तो ज़िंदगी की जीत पर यकीन कर, तो option number C is the correct answer. प्रश्न नंबर ग्यारह है कि नई सुबह के संग सदा तुझे मिली डैश डैश, यानी कि खाली जगह है, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। तो नई सुबह के संग सदा तुझे मिली नई उम्र, आप लोगों को पढ़ाया गया है ना, तो ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए नई उम्र, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि स्वराज क्या अर्थ है, स्वराज्य का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन ए में है राज्य, बी में है आज़ादी, सी में परतंत्र और डी में है अपना राज्य। तो स्वराज्य का मतलब होता है अपना राज्य। Option number D will be the correct answer. प्रश्न नंबर तेरह है कि तुम अपने सुकर्म से पृथ्वी पर डैश ला सकते हो, क्या ला सकते हो? तो जी हाँ, स्वर्ग ला सकते हो, ठीक है। Option number B is the correct answer. Question number fourteen है कि कैसा व्यक्ति जिंदा माना जाता है? ऑप्शन ए में है निराशा रहित, बी में है घमंडी, सी में है स्वाभिमानी और डी में है आलसी। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, स्वाभिमानी व्यक्ति जिंदा माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि सुबह शाम आकाश का रंग कैसा होता है? तो ये तो बहुत हलवा क्वेश्चन है, लाल होता है। हालांकि देखिए इतना आसान क्वेश्चन है फिर भी आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। इससे जाहिर होता है कि आप लोगों के एग्जाम में ज़्यादा टफ नहीं पूछा जाता है, बस आप लोग को ऑब्जेक्टिव पर, सारे ऑब्जेक्टिव पर कमांड होना चाहिए बस, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि सुख दुख दोनों में एक समान रहने वाले आकाश को देखकर पृथ्वी हो जाती है, क्या हो जाती है? ऑप्शन ए में व्यथित, बी में आनंदित, सी में है मूर्छित और डी में है इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, आनंदित हो जाती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि कमल की कोमल डंठल को क्या कहते हैं? कमल की कोमल डंठल को हम लोग मृणाल कहते हैं ना, तो सत्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन तो हो गया, एटीन। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है कि हजार भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे न छल सकी, चली गई वो हार कर। पंक्ति किस कविता से ली गई है बताइए? ये पंक्ति किस कविता से ली गई है? जी हाँ बिल्कुल, तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत पर इसी कविता से ली गई है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नाइनटीन है कि विनाश के बाद क्या होता है? तो विनाश के बाद आप लोगों को पता होना चाहिए, चैप्टर पढ़ाई थी तो बताई थी, नवनिर्माण होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर।
आगे बढ़ते हैं इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन, चैप्टर नंबर वन का लास्ट क्वेश्चन, बीस नंबर क्वेश्चन है कि ज़मीं के पेट में क्या पली है? तो ज़मीं के पेट में पली है आग और जलजले, ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आग और जलजला दोनों, ए एंड बी दोनों, ठीक है। चैप्टर वन का तो कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होगा class tenth non Hindi chapter two का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है ना। अब चैप्टर टू का स्टार्ट हो रहा है, एकदम कमर कस लीजिए और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को देखना है, सारे पर कमांड करना है, एक भी मिस नहीं करना है, ठीक है ना। चलिए पहला प्रश्न है कि प्रेमचंद्र द्वारा रचित पाठ है। ऑप्शन ए में है खेमा, बी में सुदामा चरित्र और सी में ईदगाह, डी में है ठेस। तो जी हाँ, ईदगाह हो जाएगा। Option number D, option number C is the correct answer. Premchandra द्वारा रचित पाठ कौन सा है? तो ईदगाह है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि महमूद ने कौन सा खिलौना खरीदा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन ए में है भिश्ती, बी में है सिपाही, सी में है जोकर और डी में है शेर। तो महमूद खरीदा रहता है सिपाही, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही उत्तर। प्रश्न नंबर तीन है कि रमज़ान के कितने दिन बाद ईद का त्यौहार आता है? तो तीस दिन के बाद, ये कौन नहीं जानता है, सभी लोग जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि खंजरी किसने ली थी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में है सम्मी, बी में है हामिद, सी में है महमूद और डी में है मोहसिन। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सम्मी ने खंजरी ली थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि नमाज ख़त्म होने के बाद लोग क्या कर रहे थे? तो नमाज ख़त्म होने के बाद लोग एक दूसरे से गले मिल रहे थे, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर सिक्स है कि ईदगाह कहानी के रचयिता कौन है? तो वो है Premchand, option number D. Question number seven है कि हामिद ने कितने पैसे का खिलौना खरीदा? तो सेवन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तीन पैसे का वो खिलौना खरीदता है। और कौन सा खिलौना होता है? तो वो चिमटा होता है। खिलौने किस चीज़ के बने थे? ऑप्शन ए में है कागज़ के, बी में है लकड़ी के, सी में है मिट्टी के और डी में है लोहे के। तो जितने भी मेले में खिलौने बन थे वो बने थे, याद रखिएगा, मिट्टी के। Option number C is the correct answer. Question number nine है कि मोहसिन के पास कितने पैसे थे? ऑप्शन ए में है दस, बी में है बारह, सी में आठ और डी में है पंद्रह। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या सही जवाब होगा इसका? मोहसिन के पास पंद्रह पैसे थे, यानी कि सही जवाब ऑप्शन नंबर डी पंद्रह। दस नंबर प्रश्न है कि महमूद के पास कितने पैसे थे? तो महमूद के पास बारह पैसे थे। Option number B is the correct answer. Question number eleven है कि कैसा जीवन बच्चों को बचपन में ही वयस्क की तरह, व्यस्त नहीं वयस्क, वयस्क की तरह सोचने के लिए मजबूर कर देता है? तो अभावग्रस्त जीवन ना, जी हाँ, अभावग्रस्त जीवन बच्चों को वयस्क की तरह सोचने पर मजबूर कर देता है। जब बच्चे के जीवन में किसी चीज़ का अभाव होता है, पैसों का या फिर किसी भी चीज़ का, तो वो जो है ना वयस्क की तरह यानी कि बड़े लोगों की तरह सोचने पर मजबूर हो जाता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि हामिद की दादी का नाम क्या था? तो हामिद का दादी का नाम था अमीना, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, धीरे से टिक करना है आपको।
क्वेश्चन नंबर तेरह है कि ईदगाह कहानी वंचित बचपन की परिस्थितियों पर किस ढंग से टिप्पणी करती है? तो वो मार्मिक ढंग से टिप्पणी करती है, तो option number A. Question number fourteen है कि कथा सम्राट के नाम से किसे जाना जाता है? कथा सम्राट के नाम से प्रेमचंद को जाना जाता है। काफ़ी विख्यात मतलब ये कहानीकार थे, राइटर थे प्रेमचंद। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि अभावग्रस्त बच्चे में किस तरह का सोच पैदा किया गया है? अभावग्रस्त बच्चे में किस तरह का सोच पैदा किया गया है? तो इस कहानी में अभावग्रस्त बच्चे में वयस्क की तरह सोचने का, वयस्क की तरह सोच पैदा किया गया है, तो option number A is the correct answer. व्यस्त नहीं वयस्क रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि चुनाव, चुनौती बच्चों को, चुनौती हो गया, चुनौती रहेगा, चुनौती बच्चों को परिपक्व बना देती है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। खाली जगह पर क्या रहेगा? परिपक्व, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कि ईदगाह कहानी आधारित है किस चीज़ पर? तो बाल मनोविज्ञान पर, ठीक है। Option number A is the correct answer. Question number eighteen है कि हामिद खिलौने की जगह अपनी दादी के लिए क्या खरीद लाता है? तो वो खरीदता है चिमटा। आगे बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन की अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही थी ना? तो जी हाँ, रो रही थी, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए। बीस number question, chapter number two का आखिरी सवाल, आखिरी सवाल नहीं है अभी और भी है। ईदगाह कहानी की मुख्य विशेषता क्या है? तो ईदगाह कहानी की मुख्य विशेषता है अभाव एवं चुनौती आप बच्चों को परिपक्व बना देती है, यही इसकी मुख्य विशेषता है और इस कहानी के ज़रिए यही लोगों को समझाने की कोशिश की गई है, बताने की कोशिश की गई है, ठीक है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि मेले में हामिद ने क्या खरीदा? तो चिमटा खरीदता है। बाईस नंबर क्वेश्चन कि हामिद ने चिमटा खरीदा और सम्मी ने क्या खरीदा? तो सम्मी खरीदता है खंजरी, option number C is the correct answer. तेईस नंबर क्वेश्चन है कि मोहसिन ने क्या खरीदा? ऑप्शन ए में है वकील, बी में है सिपाही, सी में है समोसा और डी में है भिश्ती। तो मोहसिन जो है ना वो खरीदता है भिश्ती, तो option number D is the correct answer. Noore ने मेले में से क्या खरीदा? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। नूरे जो है वो मेले में से वकील खरीदता है जो कि मिट्टी का बना हुआ रहता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि मुहर्रम किस तरह का त्यौहार है? तो मुहर्रम जो है ना याद रखिएगा ये गम का त्यौहार है, ठीक है। हालांकि चैप्टर का नाम है ईदगाह, लेकिन क्वेश्चन पूछता है कि मुहर्रम किस तरह का त्यौहार है, तो गम का, ठीक है। गांव का ईदगाह कितने कोस दूर था? ऑप्शन ए में है दो कोस, बी में है तीन कोस, तो क्या बी होगा? जी हाँ, बी ही होगा, तीन कोस दूर था ईदगाह। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि मोहसिन मेले में कौन सी मिठाई खरीदता है? मोहसिन जो है ना वो मेले में रेवड़ियाँ खरीदता है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है कि कौन सी कहानी वंचित बचपन की परिस्थितियों पर मार्मिक ढंग से टिप्पणी करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ईदगाह हो जाएगा, ठीक है।
उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले आऊँगा, बिल्कुल न डरना। यह पंक्ति किस कहानी से ली गई है? तो ये ईदगाह कहानी से ली गई है। तीस नंबर जो कि आखिरी क्वेश्चन है इस चैप्टर का, चैप्टर नंबर टू का, कि हामिद की दादी का क्रोध बदल गया किस चीज़ में? तो स्नेह में। जी हाँ, स्नेह में, यानी कि उनका क्रोध जो गुस्सा है वो प्यार में बदल जाता है। ठीक है, जब वो देखती हैं कि उसका जो पोता जो भी नाती है, आखिर पोता ही कहा जाता है ना, पोता कहा जाता है, नहीं पोता नहीं नाती कहा जाता है, बेटे के बेटे को नाती कहा जाता है और बेटी के बेटे को पोता कहा जाता है। ठीक है, तो यही बात है। तो वो जो दादी रहती है अमीना, वो जब देखती है कि उसका मतलब हामिद जो है ना वो चिमटा लेकर आया है, तो स्टार्टिंग में गुस्सा होती है, लेकिन उसका क्रोध बाद में स्नेह में बदल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हो गया चैप्टर टू कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है अब टेंथ क्लास के नॉन हिंदी के चैप्टर थ्री का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं और एकदम आप लोग खुद से आंसर, मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग मन में ही सोच लीजिए, उसके बाद से मिलाते चलिए कि आप लोग का कितना क्वेश्चन का आंसर सही हो रहा है। क्वेश्चन नंबर वन है कि कर्मवीर की क्या पहचान है? कर्मवीर की पहचान है जो कर्म के प्रति निष्ठा रखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू कि कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति की डैश डैश का निर्धारण करती है। तो कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति की सफलता का निर्धारण करती है। आप अपने कर्म के प्रति कितना निष्ठा रख रहे हैं, आप कितने दिल व जान से अपने कर्म को कर रहे हैं, ठीक है ना, यही आपके सफलता का निर्धारण करती है कि आप सफल होंगे कि नहीं होंगे, आप कितने अच्छे तरीके से, कितना दिल से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, आप कितना मतलब अपने कर्म के प्रति निष्ठा रख रहे हैं, यही आपकी सफलता का निर्धारण करती है। अगर आप अच्छा कर्म कर रहे हैं, अच्छे से दिल से पढ़ाई कर रहे हैं, आपकी कर्म के प्रति निष्ठा जो है ना, कर्म के प्रति निष्ठा बहुत ज़्यादा है, तो समझिए कि आप सफल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप दिल से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, कर्म के प्रति निष्ठा ही नहीं है आपका, तो फिर आप विफल हो जाएंगे अपनी ज़िंदगी में, यानी कि फेल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि कर्मवीर पाठ की विधा है। ऑप्शन ए में है निबंध, बी में है कहानी, सी में है कविता और डी में है डायरी। तो कर्मवीर जो है ना वो एक कविता है, तो ऑप्शन नंबर सी धीरे से टिक कर देना है आपको। क्वेश्चन नंबर फोर है कि कर्मवीर पाठ के रचयिता कौन है, यानी कि राइटर, लेखक का नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन ए में है गोपाल सिंह नेपाली, बी में है फणीश्वरनाथ रेणु, सी में है कामता प्रसाद सिंह और डी में है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि स्वयं को कर्मवीर सिद्ध करने के लिए क्या बनना होगा? तो कर्तव्यनिष्ठ बनना होगा। ठीक है, यानी कि अपने कर्म के प्रति निष्ठा रखना होगा। ठीक है, option number B will be the correct answer. Question number six है कि खाली जगह यहाँ पर डैश है के द्वारा मनोवांछित लक्ष्य की प्राप्ति की जा सकती है। ऑप्शन ए में है परिश्रम, बी में है चालाकी, सी में है मूर्खता और डी में है बोली। तो परिश्रम के द्वारा मनुष्य मनोवांछित लक्ष्य की प्राप्ति की जा सकती है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। परिश्रम किया जाएगा तभी तो हमारा जो भी लक्ष्य है उसकी प्राप्ति कर सकते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है कि कर्मवीर शीर्षक कविता किस भाषा में लिखी गई है? तो ये खड़ी हिंदी में लिखी गई है। Option number D is the correct answer. Question number eight है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की कविता कौन सी है? तो वो कर्मवीर है। ऑप्शन नंबर सी में है कर्मवीर। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि सभ्यता एवं संस्कृति के रक्षक और निर्माणकर्ता हैं कौन है? तो वो है कर्मवीर। सभ्यता और संस्कृति के रक्षक और निर्माणकर्ता कर्मवीर ही हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि कर्मवीर पर्वतों को काट कर क्या बना देते हैं? तो पर्वतों को काट कर सड़कें बना देते हैं वो। तो ऑप्शन नंबर बी में सड़क दिया है, टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि कौन सी कविता बच्चों से जूझते हुए, एक मिनट बताओ से, यहाँ पर गलत टाइप हुआ है, कौन सी कविता यहाँ पर थोड़ा सा से जूझते हुए उन कर्मशील लोगों की बात करती है जो सभ्यता संस्कृति का निर्माण करती हैं। ठीक है, समस्याओं से जूझते हुए, यहाँ पर समस्या रहेगा, समस्याओं से जूझते हुए, एक मिनट यहाँ पर बताओ नहीं रहेगा, कौन सी कविता समस्याओं से जूझते हुए उन कर्मशील लोगों की बात करती है जो सभ्यता एवं संस्कृति का निर्माण करते हैं? तो वो है कर्मवीर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, लेकिन फिर भी इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लोहे के चने चबाना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो लोहे के चने चबाने मुहावरे का अर्थ होता है कड़ी मेहनत करना। ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, धीरे से टिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे बाघ के दुख भोग पछताते नहीं। प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो कर्मवीर कविता से ली गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि भूल कर भी दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है कर जिसे वे सकते नहीं, किसको कहा गया है? तो कर्मवीर को कहा गया है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि कर्मवीर भीड़ में क्या नहीं दिखाते? तो कर्मवीर जो है ना, भीड़ में चंचलता नहीं दिखाते हैं। Option number D is the correct answer. Question number sixteen है कि चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर करे जो डैश का भी सामना। डैश यानी कि खाली जगह पर क्या रहेगा? तो option number A is the correct answer, शेर का भी सामना, यानी कि चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर भी करे जो शेर का भी सामना, तो शेर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि कर्मवीर कांच को क्या करके दिखा देते हैं? तो कर्मवीर जो होते हैं वो कांच को रतन करके दिखा देते हैं। Option number A is the correct answer. हीरा किससे बनता है? हीरा जो है ना वो कार्बन से बनता है, ये कौन नहीं जानता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि कवि सैकड़ों मरुभूमि से क्या बहा देने की बात करता है? तो सैकड़ों सैकड़ों मरुभूमि से वो जो है ना कवि सैकड़ों मरुभूमि से नदियां बहा देने की बात करता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। क्वेश्चन नंबर बीस है कि उज्ज्वल का अर्थ क्या है? उज्ज्वल का मतलब होता है चमकीला, ऑप्शन नंबर बी देखिए दिखा है चमकीला। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर तो चैप्टर नंबर थ्री का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया, अब स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर फोर का objective question. Are you ready? चलिए देखिए, सबसे पहला सवाल आप लोग की स्क्रीन के ऊपर आ चुका है चैप्टर नंबर फोर का कि बाल गोविंद भगत किस विधा की रचना है। तो ऑप्शन ए में है कविता, बी में है निबंध, सी में है रेखा चित्र और डी में है कहानी। सही जवाब होगा सी रेखा चित्र। बाल गोविंद भगत जो है ना, ये एक रेखा चित्र है जो कि बाल गोविंद भगत के ऊपर लिखा गया है, मतलब उनके जीवन के जीवन का रेखा चित्रण किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है कि बाल गोविंद भगत के रचनाकार कौन है? तो बाल गोविंद भगत चैप्टर के राइटर है Ram Vriksh Benipuri, option number B हो जाएगा सही उत्तर। प्रश्न नंबर तीन है कि बाल गोविंद भगत के कितने बेटे थे? तो उनके एक ही बेटे थे, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कलम का जादूगर जो है राम वृक्ष बेनीपुरी जी को ही कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, बाल गोविंद भगत पेशे से क्या थे? तो बाल गोविंद भगत पेशे से गृहस्थ थे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि बाल गोविंद भगत की उम्र थी, तो उनकी उम्र जो थी लगभग साठ साल की थी, साठ वर्ष। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बाल गोविंद भगत कबीर को क्या मानते थे? तो कबीर को वो साहब मानते थे, ऑप्शन नंबर सी में है साहब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है कि बाल गोविंद भगत का बेटा कैसा था? तो उनका बेटा जो था ना वो बहुत ही सुस्त टाइप का था, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सुस्त। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि बाल गोविंद भगत किसे अपना आदर्श मानते थे? तो वो जो है कबीर दास को अपना आदर्श मानते थे, option number A is the correct answer. Question number दस है कि बाल गोविंद भगत कबीर को साहब क्यों मानते थे? बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते थे तो क्यों मानते थे, यहाँ पर आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में बचपन के दोस्त थे, बी में साथ पढ़े थे, सी में कबीर के पुजारी थे और डी में है कबीर के आदर्श पर चलते थे। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, कबीर के आदर्शों पर चलते थे, इसी वजह से बालगोबिन भगत कबीर को साहब मानते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि बालगोबिन भगत की संगीत साधना का उत्कर्ष देखा गया, कब देखा गया? उनके बेटे के मृत्यु के दिन, तो ये ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बालगोबिन भगत की पतोहू कैसी थी? तो उनकी जो पतोहू थी यानी कि पतोह थी वो बहुत सुशील थी। ठीक है, बात को समझने वाली, सहनशील, सुशील वगैरह जो भी होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि बेटी के मरने पर, बेटी नहीं बेटे, बेटे के मरने पर बालगोबिन भगत क्या करने लगे? तो वो गाने लगे थे। ठीक है, गाना गाने लगे थे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न नंबर फोर्टीन है कि बेटी के मरने के बाद पशुओं के पास बेटी, फिर यहाँ पर बेटा रहेगा, ठीक है, बेटा के मरने के बाद पशुओं के पास, पशुओं नहीं, यहाँ पर पतोहू रहेगा, ठीक है, पतोहू, पतोहू, ठीक है, बेटे के मरने के बाद पतोहू के पास जाकर बालगोबिन भगत क्या बोले? तो वो बोलते हैं कि तुम उत्सव मनाओ, ये उत्सव मनाने का समय है, यानी कि उत्सव मनाने के लिए कहते हैं। Option number A is the correct answer. Question number पंद्रह है कि बालगोबिन भगत हर वर्ष तीन कोस पैदल चलकर कहाँ जाते थे? तो वो हर वर्ष तीन कोस पैदल चलकर गंगा स्नान के लिए जाते थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि बालगोबिन भगत अपने प्रेमी मंडली के साथ अपने प्रेमी मंडली के साथ इतना आनंद विभोर हो जाते कि खंजड़ी बजाते बजाते डैश यानी कि नाच उठते थे। ऑप्शन नंबर बी नाच उठते थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि बालगोबिन भगत के बेटे को मुखाग्नि किसने दी? तो उनकी पतोहू ने दी थी। मुखाग्नि जो अंतिम संस्कार होता है और उस वक्त मुखाग्नि दिया जाता है, वो उनकी पतोह ने दी थी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है कि बालगोबिन भगत की प्रभातियाँ कब शुरू होती थी? तो उनकी प्रभातियाँ शुरू होती थी कार्तिक माह में। Option number A is the correct answer. Question number nineteen है कि गर्मियों में उनकी संज्ञा उमस भरी शाम को भी डैश कर देती थी। क्या कर देती थी? तो जी हाँ, शीतल कर देती थी। Option number D is the correct answer. और ये देखिए लास्ट क्वेश्चन है चैप्टर नंबर फोर का कि बालगोबिन भगत कितने कोस दूर पैदल चलकर गंगा स्नान करने के लिए जाते थे? तो वो चलकर जाते थे तीस किलोमीटर दूर पैदल चलकर। Option number B is the correct answer. यहाँ पर फोर चैप्टर का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हुआ। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना चैप्टर फाइव का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला सवाल ऑन the screen है कि हुंडरू का जलप्रपात किस राज्य में है, क्योंकि चैप्टर नंबर फाइव का नाम ही है हुंडरू का जलप्रपात। तो सबसे पहला सवाल कि ये किस राज्य में है, तो आप लोग जानते हैं ये झारखंड में है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि हुंडरू का जलप्रपात किस विधा की रचना है? क्या ये एक कहानी है या फिर कविता है या फिर रेखा चित्र है या फिर ये एक यात्रा वृत्तांत है? तो ये एक यात्रा वृत्तांत है। Option number D is the correct answer. Question number three है कि हुंडरू का जलप्रपात झारखंड राज्य की किस जिले में है? अब डिस्ट्रिक्ट का नाम आप लोग को बताना है। तो जिस जिले में है ना उस जिला का नाम है Chota Nagpur. Option number C is the correct answer. बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही होगी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। आप लोग ज़रा क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए और उसका आंसर बताने की कोशिश कीजिए और हर एक क्वेश्चन पर कमांड कीजिए, मिस नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि रांची हुंडरू का पानी निरंतर संघर्ष के साथ चट्टान पर गिरता हुआ मानो डैश डैश की सृष्टि करता है। तो डैश डैश की सृष्टि यानी कि खाली जगह पर क्या रहेगा? तो खाली जगह पर रहेगा इंद्रधनुष, मानो इंद्रधनुष की सृष्टि करता है। ठीक है, option number C is the correct answer. Question number five है कि लेखक इस पाठ में किस कारखाने के बारे में व्याख्या किए हैं?
तो कोयला के कारखाने के बारे में व्याख्या किए हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि हुंडरू का जलप्रपात पाठ के लेखक कौन है, यानी कि इस पाठ का लेखक का नाम, राइटर का नाम बताना है, तो वो है Kamta Prasad Singh Kam, option number B में है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि छोटा नागपुर लेखक की दृष्टि में क्या है? तो छोटा नागपुर लेखक की दृष्टि में एक स्वर्ग का टुकड़ा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है कि रांची से डैश डैश मील की दूरी पर स्थित है हुंडरू का जल जलप्रपात, यानी कि रांची से कितनी मील की दूरी पर है हुंडरू का जलप्रपात, आप लोग को बताना है। तो वो है सत्ताईस मील की दूर दूरी पर, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि हुंडरू का जलप्रपात में किस संस्कृति का वर्णन है? तो इसमें जो है आदिवासी संस्कृति का वर्णन है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी कितनी है? तो पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी लगभग तेरह मील है, तो option number B is the correct answer. Ranchi से पुरुलिया, रांची से पुरुलिया वाली सड़क मिलती है, ऑप्शन ए में है चौदह मील की दूरी पर, बी में है तेरह मील की दूरी पर, सी में उन्नीस मील की दूरी पर और डी में है सात मील की दूरी पर। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चौदह मील की दूरी पर। क्वेश्चन नंबर बारह है कि हुंडरू का जलप्रपात डैश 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 ऊंचा है, यानी कि कितना फीट ऊंचा है आप लोगों को बताना है। तो हुंडरू का जलप्रपात आप लोगों को पता होना चाहिए, ये दो सौ तिरालीस फीट ऊंचा है। चैप्टर पढ़ाई थी, हर एक चैप्टर को मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ और हर एक पॉइंट बताई हूँ। अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो मुझे लगता है कि आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आसानी से यूँ चुटकियों में दे सकेंगे और दे पा रहे होंगे भी। अगर आप लोग को समझ में आ रहा है और आप लोग आंसर दे पा रहे हैं, ठीक है, और जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रही हूँ मज़ा आ रहा है तो बस लाइक शेयर बनता है। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ मैम हर एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना हमें समझ में आ रहा है और वीडियो बहुत ही अच्छा है। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मात्र इस एक वीडियो में आप लोग को कंप्लीट कराया जा रहा है, तो इससे बड़ी खुशी की बात आप लोगों के लिए और क्या हो सकती है, ठीक है। मात्र इस एक वीडियो को देखकर जाइए और आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का नैया पार लग जाने वाला है, ठीक है। हुंडरू का झरना पत्थर पर गिरने के बावजूद भी कितनी ऊंचाई तक उठता है? तो हुंडरू का झरना पत्थर के पत्थर पर गिरने के बावजूद भी वो 20 फीट ऊंचा उठता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 20 फीट। प्रश्न नंबर 14 है कि हुंडरू के जलप्रपात के पास कितने बंगला बनवाए, किसने किसने रहेगा, किसने बंगला बनवाया? तो वो बनवाया रहता है जिला बोर्ड ने, ऑप्शन नंबर ए जिला बोर्ड बंगला बनवाया रहता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि किंवदंती के अनुसार हुंडरू से कितनी मील दूरी पर कुछ लोगों ने हुंडरू से भी कई गुना बड़ा प्रपात देखा है? तो लगभग सात मील की दूरी पर, option number D is the correct answer. Question number सोलह है कि स्वर्ण रेखा नदी के उद्गम स्थान से कितना मील दूर आगे आकर हुंडरू का झरना मिलता है? तो वो लगभग जो है ना पचास मील आगे आकर हुंडरू का झरना मिलता है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि स्वर्ण रेखा नदी कहाँ गिरती है? स्वर्ण रेखा नदी जो है ना वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अगला क्वेश्चन कि स्वर्ण रेखा एक क्या है? तो एक नदी है। Option number B is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कि हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक अध्याय में किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, आदिवासी संस्कृति के प्रति विश्वास जो है ना प्रकट किया गया है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन नहीं है, अभी अभी और क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन नहीं है। इसमें टोटल 25 है, यानी कि चैप्टर नंबर फाइव से टोटल 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें बीसवां प्रश्न पर हम लोग आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है कि छोटा नागपुर के निवासी सादगी के अवतार और गरीबी की मूर्ति, यह पंक्ति किस पाठ की है? तो ये जो पंक्ति ली गई है ये हुंडरू के जलप्रपात के पाठ से ही ली गई है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कि दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से न जाने कितना पानी या पहाड़ दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। यह पंक्ति किस पाठ से संबंधित है? तो जी हाँ, ये भी हुंडरू के जलप्रपात से ही संबंधित है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन कि स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूम एवं बालासोर जिले से होकर कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है बंगाल की खाड़ी में। ये अभी क्वेश्चन आया भी था। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि अभ्रक और कोयला खदानों का वर्णन किस पाठ में किया गया है? तो ये हुंडरू के जलप्रपात नाम के पाठ में किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि साध्य की पवित्रता एवं महत्ता, महत्व तभी है जब उसका साधन भी महान हो, महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी महान होना चाहिए। यह किनकी उक्ति है? तो बेशक ये उक्ति जो है ना ये महात्मा गांधी की है। ठीक है ना, कि साध्य की पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो, यानी कि महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी महान होना चाहिए। ठीक है, तो चौबीस का ऑप्शन नंबर बी। अगर आप लोग चाहते हैं टॉप टॉप बनना, यानी कि आप टॉपर बनना चाहते हैं, टॉप करना चाहते हैं, तो टॉप बनने के लिए जो रास्ता है ना, रास्ता, आपका रास्ता भी महान होना चाहिए। यानी कि सही दिशा में अगर आप मेहनत करेंगे, सही ढंग से मेहनत करेंगे, अगर आपका मेहनत करने का जो रास्ता है, जो दिशा है, वो मतलब सुंदर होगा, महान होगा, तो फिर आप टॉप बनने में मतलब किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी, आप आसानी से टॉपर बन सकते हैं। तो वही बोला जा रहा है कि महान मंजिल पर पहुंचने के लिए रास्ता भी महान होना चाहिए। अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो फिर आप लोगों को मेहनत भी करना होगा, परिश्रम भी करना होगा, यानी कि जो रास्ता आप अपनाएंगे वो भी महान होना चाहिए, तभी आप महान मंजिल पर पहुंचेंगे, टॉपर बनेंगे। तो यही बात जो है ना आप अपने पढ़ाई से रिलेट कर कर समझ सकते हैं। और इसके ज़रिए यही बताया गया है इस चैप्टर में कि हुंडरू का जलप्रपात जितना सुंदर है ना, उतना ही सुंदर उसका जाने वाला रास्ता है, यानी कि महान मंजिल पर पहुंचने के लिए उसका रास्ता भी क्या है, महान है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है जो कि लास्ट क्वेश्चन है ये, कि लेखक को हुंडरू के जलप्रपात के वातावरण की सुंदरता ऐसा मालूम होता है मानो हम डैश डैश के समीप पहुंच गए हैं, यानी कि किस लोक के समीप पहुंच गए हैं, तो आप लोग के चैप्टर में बताया गया है देवलोक के समीप पहुंच गए हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर तो हो गया चैप्टर नंबर फाइव कंप्लीट। अब स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसका नाम क्या है, आप लोग कमेंट में लिखकर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर वन है कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो ये जो है ना ली गई है बिहारी के दोहे से ली गई है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, यानी कि चैप्टर नंबर सिक्स का क्या नाम है? बिहारी के दोहे। क्वेश्चन नंबर टू है कि नल की अरु नल नीर की गति एक ही करे, एक गति एक जैसी क्यों है? नल की अरु नल नीर की गति एक जैसी क्यों है? तो एक जैसी इसलिए है क्योंकि क्योंकि दोनों ही नीचे से होकर ऊपर उठते हैं। Option number C is the correct answer. Question number three है कि सच्चा व्यक्ति कौन है? तो सच्चा व्यक्ति वो है जिसका हृदय पवित्र हो। Option number B is the correct answer. Question number four है कि मनुष्य डैश डैश यानी कि यहाँ पर खाली जगह है के पालन से श्रेष्ठ बनता है। किस चीज़ के पालन से श्रेष्ठ बनता है मनुष्य? तो वो नम्रता के पालन से श्रेष्ठ बनता है। इंसान के अंदर नम्रता होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए काव्य पंक्ति है। तो कबीर के दोहे से ना लिया गया है ये पंक्ति, यानी कि कबीर, कबीर मैं बोल रही हूँ, बिहारी, सॉरी, बिहारी के दोहे, बिहारी के दोहे से ये पंक्ति ली गई है, यानी कि बिहारी के दोहे की ये काव्य पंक्ति है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि नाम से बड़ा क्या होता है? तो नाम से बड़ा गुण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि किसके दोहे गागर में सागर के समान है? तो बिहारी के दोहे, सात का ऑप्शन नंबर सी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है कि बिहारी किस काल के कवि हैं? आप लोग जानते हैं बिहारी जो है ना वो रीति काल के कवि हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कि बिहारी के दोहे शीर्षक कविता में किस तरह के दोहे शामिल हैं? तो इनके जो मतलब शीर्षक कविता है, जो बिहारी का दोहा कविता आप लोग के बुक में दिया गया है, इसमें भक्ति भी शामिल है, प्रेम भी और नीतिपरक, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सभी, ठीक है, सभी तरह के दोहे शामिल है। क्वेश्चन नंबर दस कि मेरी भवबाधा हरो नाधा नागरी सोय, जातन की रास जातन की झाई परे श्यामू हरिदुति होए। इस दोहे में बिहारी किन के वैभव का गुणगान किए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, राधा के वैभव का गुणगान किए हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि किसे प्रेम के कवि के रूप में जाना जाता है? नो डाउट बिहारी को प्रेम के कवि के रूप में जाना जाता है। तो ये ग्यारह का option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बड़े ना हूजय गुणन बिनु बिरद बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनो गुड़ियो न जाए, काव्य पंक्ति है। ये किसके काव्य पंक्ति, मतलब ये किसके काव्य से लिया गया है, किसके काव्य की पंक्ति है? तो ऑप्शन नंबर डी बिहारी के दोहे की काव्य पंक्ति है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर तेरह है कि कुमति का अर्थ है, कुमति का मतलब आप लोगों को बताना है और वो है खराब बुद्धि। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि सुधि का अर्थ है, सुधि का मतलब होता है चेतना। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो कि इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन है कि जब माला छापे तिलक सरे नए को कामू, प्रस्तुत पंक्ति किसकी कविता से ली गई है? तो ये बिहारी की कविता से ली गई है। Option number D is the correct answer. यहाँ तक तो चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सेवन का ऑब्जेक्टिव। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि सिरचन को लोग समझते थे, क्या समझते थे? तो उसको चटोर समझते थे। क्वेश्चन नंबर टू है कि ठेस के लेखक कौन है? ठेस कहानी के लेखक कौन है? तो वो लेखक हैं Phanishwar Nath Renu. Option number D, sorry B is the correct answer. दो का ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि ठेस कहानी से हमें क्या स्पष्टीकरण होता है? ऑप्शन ए में है श्रम के प्रति सम्मान की भावना, बी में है रिश्तों की गहराई, सी में है मनुष्य की पक्षधरता और डी में है सभी। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, सभी, यानी कि ये सभी चीज़ों का स्पष्टीकरण हमें ठेस कहानी से मिलता है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि मोहर छाप वाली धोती का दाम सिरचन को कौन देने लगा? तो मानू दीदी देने लगी ना, फोर का ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया? तो पान का बीड़ा मानू दीदी ने दिया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि फणीश्वर नाथ रेणु की कहानी है, वो है ठेस कहानी, option number C. Question number seven कि ठेस एक क्या है? कहानी है ना, सेवन का ऑप्शन नंबर है। देखिए इतना आसान सवाल। क्वेश्चन नंबर एट है कि खेती बाड़ी के समय गांव के किसान किसकी गिनती नहीं करते थे? तो सिरचन की गिनती नहीं करते थे। क्वेश्चन नंबर नाइन कि तुम्हारी भाभी नाखूनों से खोट कर तरकारी परोसती है, किसने कहा? तो सिरचन ने कहा था। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है कि ठेस शीर्षक कहानी में सिरचन क्या था? तो सिरचन जो था वो एक कलाकार था, ऑप्शन नंबर डी। ग्यारह नंबर प्रश्न कि आज नेनू मठ रही थी तो तुम्हारी याद आई, किसने कहा? तो ये जो बात कही रहती है वो कही रहती है लेखक की माँ ने, तो ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि ठेस कहानी में किस दिन चीख की पहली पाती में सात तारे जगमगा उठे, सात रंग के? तो ऑप्शन ए में है पहले दिन, दो में है दूसरे दिन, सी में है तीसरे दिन और डी में है चौथे दिन। तो ठेस कहानी में जो है पहली पाती में सात तारे सात रंग के जगमगा उठे थे, आप लोगों को पता होना चाहिए दूसरे दिन, यानी कि option number B is the correct answer. वो चीक शीतल पाटी वगैरह है, सिरचन वही बनाने का काम करता था ना। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि गांव के लोग सिरचन को क्या समझते थे? तो बेगार समझते थे, बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि पंचानन चौधरी किस टोली के थे? तो वो जो है ना पंचानन चौधरी, आप लोगों को पता होना चाहिए, वो ना तो वैश्य टोली के थे, ना ही राजपूत टोली के, ना ही काश्य कायस्थ टोली के, ऑप्शन नंबर सी ब्राह्मण टोली के थे, यानी कि option number C is the correct answer. पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि सिरचन सिरचन को बुलाने से पहले लेखक किससे पूछ रहे थे?
तो सिरचन को बुलाने से पहले लेखक जो है ना अपनी माँ से पूछे थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि ठेस कहानी का नायक है, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं हीरो। तो ठेस कहानी का हीरो सिरचन ही ना है, नायक। Option number C is the, sorry, A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर क्वेश्चन है आप लोग के स्क्रीन के ऊपर कि दूसरे दिन किस की पहली पंक्ति में सात तारे जगमगा उठे? तो चीख की पहली पाती में ना, तो जी हाँ, सत्रह का option number C is the correct answer. अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि मंझली भाभी सिरचन के सूप में क्या फेंक कर चली गई? तो बूंदिया फेंक कर चली गई। अट्ठारह हो गया। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि ठेस शीर्षक कहानी में माँ किस काम में लगी हुई थी? तो व्यंजन बनाने में लगी हुई थी। बीस नंबर क्वेश्चन है कि मानू स्टेशन पर सिरचन को किस चीज़ का दाम दी? तो मोहर छाप वाली धोती का दाम दाम दे रही थी, पैसे दे रही थी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि सिरचन स्टेशन पर मानू दीदी को क्या देता है? तो वो देता है ये सभी चीज़, यानी कि शीतल पाटी देता है, चीक देता है, एक जुड़वा कोश, ये सभी चीज़ देता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि मोहर छाप वाली धोती कितने रुपए में आता है? तो मोहर छाप वाली धोती जो है ना वो आठ रुपये में आता है। Option number A, option number B is the correct answer. उस वक्त आठ रुपये में ही मिलती थी। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि यह कहानी किसकी मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, कलाकार की मन की विशेषताओं का मार्मिक वर्णन करती है ठेस नाम का कहानी। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि इस कहानी में किस जगह की लोक संस्कृति का वर्णन, का प्रभावी वर्णन है? तो यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मिथिला, मिथिलांचल की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन किया गया है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि सिरचन ने किसको बेपानी कर दिया था? तो पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि सिरचन को खखोरन के साथ क्या पसंद था? तो खखोरन के साथ उसको चूड़ा पसंद था। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि ठेस कहानी के पात्र हैं, तो सिरचन है पात्र यानी कि कैरेक्टर। आगे बढ़ते हैं, सिरचन ने चाची से क्या देने को कहा? ऑप्शन ए में है गमकौआ तेल, बी में गमकौआ जर्दा, सी में गमकौआ पान और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, गमकौआ जर्दा देने को कहा था। ठीक है, उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि ठेस कैसी कहानी है? तो ठेस ये एक आंचलिक कहानी है, आंचलिक। तीस नंबर क्वेश्चन कि मानू कौन थी? तो मानू लेखक की, बताइए क्या थी? लेखक की बहन ना? जी हाँ। कितना नंबर क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर तीस है, लेखक की बहन थी। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि सिरचन को किस काम के लिए बुलाया जाता है? तो सिरचन को चीक बनाने के लिए बुलाया जाता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि ठेस कहानी में टोटल कितने पात्र हैं, यानी कि कितने कैरेक्टर है इस कहानी में? तो वो पांच कैरेक्टर का नाम आता है, तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए पाँच।
प्रश्न नंबर थर्टी थ्री है कि मिथिलांचल की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन किस कहानी में किया गया है? तो ठेस कहानी में किया गया है, इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, धड़ाक से आप लोग आंसर लगा दीजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि भज्जू महाजन की बेटी किस टोले की थी? तो भज्जू महाजन की बेटी महाजन टोले की थी। Option number B is the correct answer. और लास्ट क्वेश्चन है चैप्टर नंबर सेवन का कि कितने दिन पहले सिरचन को काम पर बुलाकर तैनात करवा दिया गया था? तो सिरचन को जो है ना एक हफ्ता पहले ही काम पर बुलाकर तैनात करवा दिया गया था। तो यहाँ पर हो गया chapter number seven complete. Total पैंतीस क्वेश्चन था चैप्टर नंबर सेवन से। अब स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर एट। देखिए class tenth non Hindi chapter eight का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। और देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि बच्चे की दुआ किस विधा की रचना है, क्योंकि चैप्टर नंबर एट का नाम ही है बच्चे की दुआ। तो ये किस विधा की रचना है? क्या ये कहानी है कि कविता है कि निबंध है कि डायरी है? तो जी हाँ, ये एक कविता है। Option number B is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि कविता को उर्दू भाषा में क्या कहते हैं? तो नज्म कहते हैं। ये तो मैं आप लोगों को बार बार बताई हूँ। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको किसकी पंक्ति है? तो ऑप्शन ए में है दिनकर, बी में शंकर शैलेंद्र, सी में अरुण कमर और डी में है मोहम्मद इकबाल। तो बेशक इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। Option number D is the correct answer, Mohammad Iqbal की पंक्ति है, क्योंकि इन्हीं की जो प्रार्थना है यानी कि कविता आप यूँ कह सकते हैं बच्चे की दुआ, उसी का ये पंक्ति है, लाइन है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में दुआ कौन कर रहा है? तो बच्चे कर रहे हैं ना, फोर का option number A is the correct answer. पाँच नंबर क्वेश्चन है कि बच्चे ईश्वर से क्या मांग रहे हैं? उनसे उनके वतन की शान बढ़े, बी में उनसे कोई अपराध ना हो, सी में है नेक राह पर चले और बुराई से बचे, और डी में है सभी। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी सभी होगा, यानी कि ये सभी दुआ मांग रहे हैं बच्चे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दर्दमंद और वंचितों की हिफाजत का संकल्प किस कविता में है? तो बच्चे की दुआ कविता में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में किसे बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है? तो संसार को बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है। Option number A is the correct answer. बच्चे की दुआ के कवि कौन है? और विजुअली बात है, इसको किसने लिखा है? आप लोग जानते हैं ना, मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि इकबाल की कविता कौन है? तो बच्चे की दुआ। दस नंबर क्वेश्चन है कि मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे डैश मुझको, यानी कि चलाना मुझको। Option number A is the correct answer. ग्यारह नंबर क्वेश्चन की बच्चे की दुआ कविता में किन किन कवि किन चीज़ों की राह, कवि किन चीज़ों की चाह रख रहा है? अच्छा, बच्चे की दुआ कविता में कवि किन चीज़ों की चाह रख रहा है? ऑप्शन ए में है दुनिया के अंधेरे को मिटा सके, बी में है हमारे दम से वतन की सुंदरता बढ़े, सी में है दर्दमंद और वंचितों का हिफाजत कर कर सके, और डी में है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी ही होगा, उपर्युक्त सभी, यानी कि ये सभी चीज़ों की चाह रख रहा है कवि।
बारह नंबर क्वेश्चन है कि हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूलों से होती है चमन की जीनत, उपयुक्त पंक्ति में जीनत का क्या अर्थ है, यानी कि जीनत का मतलब क्या होता है? तो जीनत का मतलब होता है शोभा, यानी कि मेरे दम से वतन की शोभा बढ़े, जीनत बढ़े, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि बच्चे की दुआ डैश डैश एक है, यानी कि प्रार्थना गीत है। Option number A is the correct answer, ठीक है, बच्चे की दुआ एक प्रार्थना गीत है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि नेक का अर्थ क्या होता है? अच्छा, ऑप्शन नंबर ए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, ये पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो बच्चे की दुआ से ली गई है। Option number D is the correct answer. Question number sixteen है कि हिमायत का अर्थ है, ऑप्शन ए में है भलाई, बी में है फुलवारी, सी में है व्यवहार और डी में है प्रार्थना। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर क्या? ऑप्शन नंबर ए, हिमायत का अर्थ होता है भलाई, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन की बच्चे की दुआ कविता से हमें क्या संदेश मिलता है? तो इससे हमें संदेश मिलता है नेकी के राह पर चलने का। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की लब का अर्थ क्या होता है? तो लब का अर्थ होता है होंठ। चमन का क्या अर्थ होता है? चमन का मतलब होता है फुलवारी। Option number B is the correct answer. बीस नंबर क्वेश्चन है कि तमन्ना का क्या अर्थ होता है? तमन्ना का मतलब होता है अभिलाषा। यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर एट कंप्लीट। अब देखिए क्वेश्चन स्टार्ट होगा क्लास टेंथ के Non Hindi के चैप्टर नंबर नाइन और टेन, दोनों चैप्टर को मिलाकर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहला सवाल है कि पद्मा का संबंध है, ऑप्शन ए में है बक्सर की लड़ाई से, बी में है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से और सी में है कलिंग युद्ध से और डी में है प्लासी की लड़ाई से। तो डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है, जी हाँ, option number C is the correct answer. Kalinga युद्ध से पद्मा का संबंध है, जो कि राजकुमारी रहती है ना। दूसरा सवाल है कि पद्मा कौन थी? ऑप्शन ए में है कलिंग की महारानी, बी में है कलिंग की राजकुमारी, सी में है कलिंग की नर्तकी और डी में है इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कलिंग की राजकुमारी रहती है पद्मा। तीन नंबर क्वेश्चन की अशोक का शस्त्र त्याग किस विधा की रचना है? तो अशोक का शस्त्र त्याग ये जो है ना, ये एक एकांकी है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि अशोक का शस्त्र त्याग किन की रचना है, यानी कि ये किसने लिखा है? तो इसका सही जवाब होगा option number A, Vanshidhar Srivastava जो है ना, अशोक का शस्त्र त्याग नाम का ये जो पाठ है ये लिखे हैं, रचयिता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि अशोक का शस्त्र त्याग शिक्षक एकांकी में कुल कितने मुख्य पात्र हैं? मेन कैरेक्टर आप लोगों को बताना है, कुल कितने मेन कैरेक्टर हैं। तो एक तो अशोक खुद है मेन कैरेक्टर में और एक पद्मा, यानी कि दो मेन कैरेक्टर है। Option number B is the correct answer. Question number six है कि पद्मा किसका बदला लेना चाहती थी? तो पद्मा अपने पिता का बदला लेना चाहती थी। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि अस्त्र हथियार है, बताइए अस्त्र कैसा हथियार होता है?
आप लोगों को मैं बताई भी हूँ, पढ़ाई भी हूँ बहुत ही अच्छे तरीके से। अस्त्र का मतलब होता है जिसे फेंक, मतलब वैसा हथियार जिसे फेंक कर चलाया जा सके। तो सात का option number A is the correct answer, फेंक कर चलाने वाले हथियार को अस्त्र कहा जाता है। आठ नंबर क्वेश्चन है कि पद्मा के ललकारने पर अशोक ने क्या किया? पद्मा के ललकारने पर जो है ना अशोक फिर भी युद्ध करना छोड़ दिया। Option number C is the correct answer. Question number nine है कि अशोक डैश डैश का सम्राट था। कहाँ का सम्राट था अशोक? तो कौन नहीं जानता है, मगध का सम्राट था सम्राट अशोक। क्वेश्चन नंबर दस है कि कलिंग का युद्ध कितने वर्षों से चल रहा था? तो कलिंग का युद्ध चार वर्षों से चल रहा था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि अशोक का शस्त्र त्याग शीर्षक पाठ का मूल उद्देश्य क्या है? तो इसका मूल उद्देश्य है अहिंसा परमो धर्म और शांति का पक्षधर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी दोनों हो जाएगा। ठीक है, कलिंग महाराज की कन्या कौन थी? तो वो थी पद्मा। मैं स्त्रीवध नहीं करूंगा, यह पंक्ति किसने कहा? तो ये कहा रहता है अशोक ने। आगे बढ़ते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, उतना टफ है नहीं, बस आप लोगों को खुद से सोचना है, मन में सोचिए और मैं सही आंसर बता रही हूँ तो मिलाते चलिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि बौद्ध भिक्षु के सामने और अशोक, बौद्ध भिक्षु के सामने अशोक और उसके सभी सैनिक किस रंग के वस्त्र धारण किए हुए थे? तो वो पीले रंग के वस्त्र को धारण किए थे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि अशोक किसके सामने तलवार नीचे फेंक दिया? तो वो जो है ना पद्मा के सामने अपना तलवार नीचे फेंक दिया। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि जिस सेना ने आपके पति, भाई, बेटे और पति की हत्या की है वो आपके सामने खड़ा है, यह किसने कहा? तो ये कही रहती है पद्मा ने। तो सोलह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि अहिंसा के पक्ष में अपने कथा का मार्मिक विकास करता है, कौन करता है? तो अशोक का शस्त्र त्याग जो है ना अहिंसा के पक्ष में अपने कथा का मार्मिक विकास करता है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि अशोक कलिंग की राजकुमारी पद्मा पर शस्त्र नहीं चलाता है क्योंकि वह क्या है? क्योंकि वह एक महिला थी। Option number B is the correct answer. उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि कलिंग संबंधित है, तो कलिंग संबंधित है पद्मा से। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है कि सैनिकों को तलवार फेंकने का आदेश किसने दिया? तो सम्राट अशोक ने दिया था ना, तो option number D is the correct answer. इक्कीस नंबर क्वेश्चन की दिनकर जी के घर के बगल में एक खाली जगह है, साहब थे, कौन साहब थे? तो वकील साहब थे। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, वकील साहब थे। और 22 नंबर क्वेश्चन है कि तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने कभी भलाई की है, यह पंक्ति किसकी है, यानी कि ये किसने कहा है? तो इसका सही जवाब होगा option number C, Ishwar Chandra Vidyasagar ने ये पंक्ति कही है कि तुम्हारी निंदा, तुम्हारी बुराई वही करेगा जिसकी तुमने कभी भलाई की हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि ईर्ष्या की बेटी का नाम क्या है? तो ईर्ष्या की बेटी का नाम है निंदा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि चिंता डैश के समान है, किसके समान है? तो चिंता चिता के समान होता है। इसी वजह से जीवन में कभी भी चिंता नहीं करना चाहिए, क्योंकि चिंता करने से उसका समाधान तो नहीं मिलेगा ना। जिस प्रॉब्लम की आप चिंता चिंता कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था। ऑप्शन ए में है बंगाल, बी में उत्तर प्रदेश, सी में है बिहार और डी में है दिल्ली। सही जवाब option number C, Bihar is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि ईर्ष्या का काम क्या है? ईर्ष्या का काम है जलाना। जिसके अंदर ईर्ष्या आ गई वो दूसरों की उन्नति, दूसरों का सफलता देखकर जलता है, और जलना, जब जलना उसके अंदर ईर्ष्या आ जाती है तो दूसरों की उन्नति देखकर तो जलता ही है, साथ में सोचता है कि काश काश वो सब कुछ हमारा हो जाता, और फिर वो सब कुछ अपने लिए करने के लिए तरकीबें सोचने लगता है, यहाँ तक कि मर्डर करने पर भी उतर जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि ईर्ष्या का संबंध होता है, ईर्ष्या का संबंध होता है अपनी प्रतिद्वंदियों से। Option number D is the correct answer. Question number twenty eight है कि ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से पाठ की विधा है। क्या ये एक कहानी है कि निबंध है कि संस्मरण है कि एकांकी है? तो ये एक निबंध है जो कि ईर्ष्या के ऊपर लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कि रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है, तो इनका जो निबंध है ना, याद रखिएगा, उसका नाम है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से। बहुत ही आसान क्वेश्चन। तीस नंबर प्रश्न है कि ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से पाठ के लेखक कौन है? Ramdhari Singh Dinkar. Option number A is the correct answer. Question number thirty one की मूल रूप से रामधारी सिंह दिनकर हैं, मूल रूप से ये क्या है? तो ये एक कवि हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि ईर्ष्या का संबंध होता है, ईर्ष्या का संबंध होता है प्रतिद्वंद्विता से। Option number D is the correct answer. अगला प्रश्न कि किसे लेखक ने अनोखा वरदान कहा है? तो लेखक ने ईर्ष्या को अनोखा वरदान कहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि यार यह तो बाजार की मक्खियां है जो अकारण हमारे चारों ओर भिनभिनाया करती हैं, किसकी पंक्ति है, यानी कि ये किसने कहा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, नित्से ने कहा है कि ये जो ईर्ष्या करने वाले लोग हैं ना, ये बाजार की मक्खियों के समान होते हैं जो अकारण हमारे चारों ओर भिनभिनाया करते हैं, तो इस वजह से हमें एकांत की ओर भागना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि ईर्ष्या कौन करता है? तो ईर्ष्या जो दूसरों का सुख नहीं देख सकता, जो दूसरों को हानि पहुंचाता है, सुख संतोष सुख संतोष को अधूरा मानता है, वही ईर्ष्या करता है। तो option number D is the correct answer, उपयुक्त सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि आदमी में जो गुण महान समझे जाते हैं उन्हीं के चलते लोग उससे जलते हैं, यानी कि ईर्ष्या करते हैं, यह कथन किसका है? तो ये कहा है नित्से ने। ये भी नित्से ने ही कहा है कि आदमी में जो गुण महान होता है ना, उसी के चलते लोग जलने लगते हैं। जैसे कि सपोज आपको गाना गाना सबसे अच्छा आपका जो है ना लक्ष्य वो है सिंगर बनना, ठीक है, और आप धीरे धीरे गाना गा रहे हैं और सफल हो रहे हैं तो लोग आपसे जलेंगे आपके सिंगिंग के चलते, क्योंकि आप अच्छा गा रहे हैं, आपके अंदर सिंगिंग का गुण है, ठीक है। उसी तरह जिस चीज़ में मतलब जिस आदमी में जो गुण महान होता है, जिसकी वजह से वो फेमस होता है, मशहूर होता है, सफल होता है, उसी गुण से लोग जलने लगते हैं, उसी क्वालिटी से लोग जलते हैं और ईर्ष्या करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि रामधारी सिंह दिनकर के किस निबंध में जीवन के रोजमर्रा के व्यवहारों पर टिप्पणी किया गया है?
तो उस, वो भी निबंध क्या है? ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि तनाव को कम करने में व्यक्ति की अपनी डैश खास योगदान देती है। तो तनाव को कम करने में व्यक्ति की अपनी अंतरात्मा जो होती है वो खास योगदान देती है, अंतरात्मा। Option number B is the correct answer. Question number thirty nine है कि वकील साहब के घर के बगल में कौन रहता है? तो वकील साहब के घर के बगल में रहते हैं बीमा एजेंट, और बीमा एजेंट की ही तरक्की भड़क्की देखकर जो है ना वकील साहब बहुत दुखी हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चालीसवां प्रश्न है कि प्रतिद्वंद्वी का अर्थ है। प्रतिद्वंद्वी का मतलब होता है मुकाबला करने वाला। Option number B is the correct answer. तो यहाँ पर फाइनली नौ और दस दो चैप्टर कंप्लीट हो गया, यानी कि अभी तक हम लोग दस चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और टोटल आप लोगों के बुक में ट्वेंटी थ्री चैप्टर है ना, तेईस चैप्टर, तो दस चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और मात्र तेरह चैप्टर है। तो चलिए फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए। ग्यारह और बारह चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, एकदम तैयार हो जाइए और एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को मिस नहीं करना है, देखते चलना है और लगातार देखना है, स्किप नहीं करना है वीडियो को। सबसे पहला प्रश्न है कि कबीर के पद शीर्षक पाठ किस विधा की रचना है? ऑप्शन ए में है पद, क्या ये एक पद है या फिर गद है या फिर दोहा या फिर छंद है? तो इसका सही जवाब होगा option number A is the correct answer. जी हाँ, ये एक पद है, नाम से ही क्लियर है, कबीर के पद यानी कि पद है। कबीर के अनुसार व्यक्ति किस कारण सत्य की पहचान नहीं कर पाता? तो अपनी अज्ञानता से या तो मानसिक दुर्बलता से, या तो फिर वो उसके अंदर ज्ञान नहीं है इस वजह से सत्य की पहचान, सही की पहचान नहीं कर सकता, नहीं तो वो मानसिक रूप से दुर्बल है। तो ये दोनों कारण से जो है ना व्यक्ति सत्य की पहचान नहीं कर पाता है। तो सही जवाब क्या होगा? Option number C is the correct answer. Question number three है कि कबीर किस काल के कवि हैं? कबीर जो है ना वो भक्ति काल के कवि है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न नंबर चार कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में प्रस्तुत पंक्ति ली गई है, किसके पद से ली गई है? तो कबीर के पद से ली गई है कि किसके पद से ली गई है? तो जी हाँ, कबीर के पद से ही ली गई है। Option number D is the correct answer. प्रश्न नंबर पाँच है कि कबीर किस धारा के कवि हैं? कबीर जो है ना वो निर्गुण धारा के कवि हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि कबीर के अनुसार सच्ची भक्ति क्या है? तो इनके अनुसार सच्ची भक्ति है मानव सेवा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात कि मैं कहता हो आखन देखी तू कहता कागद की लेखी पंक्ति ली गई है, तो ये भी पंक्ति ली गई है कबीर के पद से ही। आठ नंबर क्वेश्चन है कि मोको का अर्थ है, मोको का मतलब होता है मुझको, मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में। ठीक है, कबीर कैसे संत थे? तो कबीर जो है ना वो निर्गुणवादी संत थे। दस नंबर प्रश्न है कि मुकुल शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? मुकुल नहीं, मोको रहेगा, मोको। क्वेश्चन ये है कि मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो मोको शब्द जो है ना वो ईश्वर के लिए प्रयोग किया गया है। Option number C is the correct answer. दस हो गया। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि कागद का अर्थ है, कागद का मतलब क्या होता है? कागज। Option number D is the correct answer. बारह नंबर प्रश्न कि किन कविताओं में सच से सीधे साक्षात्कार अर्थात आखिन देखी की प्रस्तावना है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी कबीर। फटाफट आगे बढ़ते हैं। तेरह नंबर प्रश्न है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस राज्य में है? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार राज्य। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो स्थापना किया था, देखिए ऑप्शन ए तो में है आर्यभट्ट, ये तो होगा नहीं, अतीश दीपंकर भी नहीं होगा। Option number C is the correct answer, Dharmapala ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि विक्रमशिला में अध्यापन का माध्यम डैश भाषा थी, यानी कि किस भाषा में विक्रमशिला विश्वविद्यालय में पढ़ाया जाता था? तो वो संस्कृत भाषा में पढ़ाया जाता था। तो option number A is the correct answer, यानी कि यहाँ पर संस्कृत रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह की तंत्र विद्या संबंधित है, तो तंत्र विद्या संबंधित है भूतों से, प्रेतों से, तंत्र मंत्र से, यानी कि option number D is the correct answer. Question number सत्रह है कि विक्रमशिला में नवागत विद्यार्थियों को कुछ समय के लिए किस वर्ग में रहना पड़ता था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी भिक्षु के वर्ग में। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश किसने किया? तो सर्वनाश किया था तुर्की आक्रमणकारियों लुटेरों ने। ठीक है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि विक्रमशिला का अतीत और वर्तमान कौन सुना रहा है? तो स्वयं विक्रमशिला ही सुना रहा है कि मैं हूँ विक्रमशिला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बीस नंबर प्रश्न की लामा संप्रदाय की शुरुआत किसने की? तो लामा संप्रदाय की शुरुआत की थी अतीश दीपंकर ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति थे, तो वो कौन थे? हरिभद्र की धर्मपाल। यही में स्टूडेंट दोनों ये जो ऑप्शन है इसी में स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन इसका सही जवाब होगा option number B Haribhadra. Haribhadra थे प्रथम आचार्य कुलपति। बाईस नंबर क्वेश्चन की डैश विधा के क्षेत्र में आर्यभट्ट विश्व प्रसिद्ध थे, मतलब कौन से विधा के क्षेत्र में आर्यभट्ट जो है ना विश्व प्रसिद्ध थे? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए खगोल विद्या के क्षेत्र में। तेईस नंबर क्वेश्चन की विक्रमशिला पाठ की विधा है, विक्रमशिला ये क्या है? तो ये एक निबंध है जो कि विक्रमशिला के ऊपर लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कि विक्रमशिला में कितने महाविद्यालय थे? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय में टोटल छः महाविद्यालय थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विक्रमशिला की स्थापना कब हुई? तो विक्रमशिला की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी आठवीं सदी में। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि विक्रमशिला कहाँ अवस्थित है? सबौर में, अंतीचक में, नाथनगर में कि सुल्तानगंज में? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अंतीचक में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की विक्रमशिला में कितने अध्यापक रहते थे? तो इसमें एक हज़ार अध्यापक रहते थे, यानी कि टीचर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि विक्रमशिला में पुरातात्विक खनन के दौरान भूमि स्पर्श मुद्रा में, भूमि स्पर्श मुद्रा में किसकी प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई रहती है, मूर्ति आप यूँ कह सकते हैं। Option number C is the correct answer.
ये हो गया भगवान बुद्ध की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कि विक्रमशिला का आविर्भाव किस राजवंश के काल में हुआ था? तो पालवंश के राजा धर्मपाल के काल में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर डी पालवंश हो जाएगा। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश कब हुआ? तो सर्वनाश हुआ था तेरहवीं सदी में, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं फटाफट। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि पुरातात्विक खनन में कितने फीट की भूमि स्पर्श मुद्रा में भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, साढ़े चार फीट की। ठीक है, दसवीं ग्यारहवीं सदी तक पूर्वी एशिया का एक उत्कृष्ट शिक्षा केंद्र बन चुका था। कौन बन चुका था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय बन चुका था। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि विक्रमशिला में कितने विद्यार्थी थे? तो टोटल विद्यार्थियों की संख्या दस हजार थी। ठीक है, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि विक्रमशिला के पतन का वर्णन है किसमें? तो धर्मस्वामी नामक ग्रंथ में है। विक्रमशिला का पतन कैसे हुआ, कैसे इसका विनाश हुआ, ये सब बताया गया है उसमें। और थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि विक्रमशिला से कितना फीट ऊंचा इमारत के रूप में प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है? तो पचास फीट ऊंचा इमारत के रूप में एक प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है। Option number A is the correct answer. ठीक है ना, तो यहाँ तक तो बारह चैप्टर तक हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। अब स्टार्ट होगा तेरह से। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है क्लास टेंथ Non Hindi तेरह टू तेईस, यानी कि तेरह से लेकर अब टोटल आप लोगों के टेंथ क्लास के Non Hindi के बुक में तेईस चैप्टर है ना, तो अब तेरह से लेकर तेईस तक कंप्लीट ही कर लेंगे। ठीक है ना, अब ज़्यादा आप लोगों का मंजिल दूर नहीं है, बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो बस आप लोग जुड़े रहिए और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कीजिए। अब तेरह से लेकर तेईस तक पूरा चैप्टर ही हम हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले तो अभी क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर तेरह चौदह का। ठीक है, और उसी तरह पंद्रह सोलह फिर सत्रह अठारह, इसी तरह करके हम लोग तेईस तक कंप्लीट करेंगे। तो चौदह तेरह और चौदह का देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहला प्रश्न कि सत्य का प्रयोग किसकी कृति है। ऑप्शन ए में है राम मोहन राय, बी में है महात्मा गांधी, सी में है ज्योतिबा फूले और डी में है आचार्य विनोबा भावे। सही जवाब होगा option number B Mahatma Gandhi. सत्य का प्रयोग जो है ना ये महात्मा गांधी की कृति है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन है कि संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा किससे मिली? तो प्रेरणा मिली रहती है महात्मा गांधी से। Option number A is the correct answer. ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू ने डायरी में किसके बारे में बताया है? तो चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू जो है ना वो अपनी जापानी लड़की संजू की दीदी, संजू ने नहीं रहेगा, संजू की दीदी ने, ठीक है, ये फिर संजू ने, क्योंकि आखिर दीदी की डायरी संजू ही पढ़ रही है। तो चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू ने डायरी में जापानी लड़की तोतो जान के बारे में बताया है। तो option number A is the correct answer. Question number four की तरफ बढ़ते हैं। सवाल है कि संजू किस कक्षा में पढ़ती है? तो संजू कौन नहीं जानता है, आठवीं कक्षा में पढ़ती है। Option number C is the correct answer. Question number five है कि दीदी की डायरी पाठ की विधा है।
तो ये जो दीदी की डायरी पाठ की विधा है, ये एक डायरी ही है। Option number D is the correct answer. Question number six है कि रोज नामचा का क्या अर्थ होता है? रोज नामचा का मतलब होता है रोज किए जाने वाले क्रियाकलाप। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि किताबें पढ़ने का शौक है किसको? किसको है? तो संजू को है। तो सात का option number C is the correct answer, Sanju को। क्वेश्चन नंबर एट है कि बिटिया स्कूल न जाओ, सामने की चीज़ है, किसने कहा? तो उनकी दादी माँ ने कहा, यानी कि संजू की दादी माँ ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि संजू पिकनिक मनाने गई किस, कब? तारीख आप लोग को बताना है। तो संजू जो, संजू की दीदी, यहाँ पर संजू नहीं रहेगा, संजू की दीदी, संजू की दीदी पिकनिक मनाने गई, कब गई थी? तो वो गई थी तीन जनवरी तीन जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है कि संजू ने डायरी लिखने की बात किसे बताई? संजू जो है ना डायरी लिखने की बात अपनी दादी से बताती है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि संजू के किस सहेली की शादी बचपन में ही कर दी गई? तो इसका सही जवाब होगा संजू के दीदी की किस सहेली की शादी बचपन में कर दी गई। यहाँ पर संजू सिर्फ लिखा गया है, बल्कि संजू की दीदी रहना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपने ज़बान से बोल दी। तो संजू के दीदी की शादी जो है ना, दीदी की सहेली की शादी बचपन में कर दी गई थी, उस सहेली का नाम था Neelu. Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है कि संजू डैश वर्ष की थी, यानी कितने साल की थी संजू? तो वो आठ साल की थी। आगे बढ़ते हैं, संजू कैसी लड़की है? तो संजू जो है वो एक हंसमुख लड़की है। Option number A is the correct answer. Sanju को क्या पढ़ने का शौक था? तो उसको सबसे ज़्यादा कहानी, कविता, कॉमिक्स वगैरह पढ़ने का शौक था। तो ऑप्शन नंबर डी सभी लगा दीजिए। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि संजू को उपहार में क्या मिलता है? तो संजू को उपहार में कब किताब मिलता है ज़्यादातर, यहाँ तक कि उसका एक छोटा सा लाइब्रेरी भी बन गया, इतना ज़्यादा उसको किताब मिला है कि। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि तोतो चांद किसकी कहानी है? तो तोतो चांद जो है ना वो एक जापानी लड़की की कहानी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि स्कूल में संजू किस चीज़ की तलाश में रहती? तो स्कूल में संजू जो है ना वो चटपटी पुस्तक की तलाश में रहा करती थी हमेशा, क्योंकि उसको पुस्तकें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक था। निर्झर के, निर्झर के पास, निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कलकल छल छल, यह पंक्ति किसके द्वारा रचित है? तो ये जो पंक्ति रचित है वो रचित है Gopal Singh Nepali. Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि गोपाल सिंह नेपाली की कविता कौन सी है? तो वो पीपल ही है, क्योंकि पीपल के पेड़ के राइटर कौन है? पी, पीपल नाम का जो कविता है उसके राइटर कौन है? गोपाल सिंह नेवाल, ने, नेपाली। तो उनकी कविता क्या होगी? पीपल।
पीपल पाठ की विधा है, ये क्या है? तो ये एक कविता है ना, तो ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि कवि के अनुसार पीपल के पत्ते का आकार क्या है? तो पीपल के पत्ते गोल गोल, यानी कि उनका आकार कैसा है? गोल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि पीपल कविता में किस गांव की व्यंजना हुई है? तो पीपल कविता में जंगल के प्राकृतिक गांव में पढ़ दी, सॉरी यहाँ पर भाव रहेगा। पीपल कविता में किस भाव की व्यंजना हुई है? तो जंगल के प्रति सौंदर्य का, इसी भाव का जो है ना वर्णन किया गया है, व्यंजना की गई है पीपल नामक कविता में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि पीपल हिंदी साहित्य के किस काल की कविता है? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में है आदि काल, बी में है भक्ति काल, सी में है रीति काल और डी में है छायावादी काल। तो option number D is the correct answer, छायावादी काल। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि कौन सी पक्षी रात को रो रो कर बताती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चकोर। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, पच्चीस नंबर सवाल है कि बुलबुल किस ऋतु में गाती है? ऑप्शन ए में है वसंत, बी में है गर्मी, सी में है शरद और डी में है वर्षा। तो बुलबुल जो है ना वो वर्षा ऋतु में गाती है। आगे बढ़ते हैं, जंगल की शोभा कौन बढ़ाते हैं? तो जंगल की शोभा बढ़ाते हैं उपर्युक्त सभी, यानी कि चिड़ियों का कलराव, मोर का नाचना, हंस की क्रीड़ा, ये सभी चीज़ें जो है ना जंगल की शोभा बढ़ा देते हैं। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि पीपल का पेड़ मानव सभ्यता के लिए अति उपयोगी है। ऑप्शन नंबर बी में है अति उपयोगी, धीरे से टिक कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की भारतीय संस्कृति में पीपल वृक्ष का स्थान कैसा है? तो पीपल का स्थान जो है ना वो पूजनीय है, ठीक है, यानी कि पीपल के पेड़ को पूजा भी जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि छायावादी कविता को की उल्लेखनीय विशेषता है। छायावादी कविता की उल्लेखनीय विशेषता है, बताइए। ऑप्शन ए में है प्राकृतिक चित्रण, बी में है यथार्थ चित्रण, बी में श्रमिक वर्ग की वकालत और डी में है वसंत ऋतु की विशेषता। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए प्रकृति का चित्रण, प्रकृति चित्रण। तीस नंबर प्रश्न कि पीपल कविता के रचयिता कौन है? तो पीपल कविता के रचयिता हैं गोपाल सिंह नेपाली राइटर। तो यहाँ तक तो हो गया तेरह और चौदह, चौदह चैप्टर तक कंप्लीट हो गया। फिर से यहाँ से क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है और ये चैप्टर नंबर पंद्रह और सोलह दोनों को मिक्स करके है, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न है कि बेलूर मठ कहाँ है? कौन नहीं जानता है बेलूर मठ कहाँ है? कोलकाता में है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। दूसरा सवाल है कि निराला जी का चरित्र कैसा था? तो निराला जी का चरित्र जो था वो दीनबंधु था, तभी तो इनको दीनबंधु निराला कहा गया। दीनबंधु निराला पाठ की विधा है। तो ये एक निबंध है जो कि दीनबंधु निराला जी के ऊपर लिखा गया है। दीनबंधु निराला पाठ के लेखक कौन है, लिखने वाले कौन है, राइटर कौन है? तो वो है शिवपूजन सहाय। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि विवेकानंद सोसाइटी के विराट आयोजन के कार्यक्रम में निराला जी किस काम की जिम्मेदारी निभाते हैं? ऑप्शन ए में दरिद्र नारायण के भोजन का, बी में जूते की देखभाल का, सी में उद्घोषक का और डी में कार्यकर्ताओं के देखभाल का। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए दरिद्र नारायण के भोजन का। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि बंगाली समाज के लोग निराला जी से किसकी रचना सुनना पसंद करते हैं? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, रविंद्रनाथ की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। सेवन नंबर प्रश्न है कि जो रहीम दिन ही लखै दीनबंधु सम होए, किसके बारे में कहा गया है? तो ये कहा गया है निराला जी के बारे में। सही जवाब होगा क्या? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न नंबर आठ है कि निराला को दीनबंधु क्यों कहा गया? निराला को दीनबंधु इसलिए कहा गया क्योंकि वो दिन दुखियों की सेवा करने में हमेशा लगे रहते थे। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दिन दुखियों की सेवा करने से। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि दीनबंधु किनके, किसके नाम के साथ जोड़ा गया? तो निराला जी के नाम के साथ दीनबंधु जोड़ा गया, दीनबंधु निराला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है कि कंचन और यामिनी कभी डैश डैश के भीतर झांकने न पाई। तो बताइए खाली जगह यानी कि डैश जो खाली जगह है यहाँ पर क्या रहेगा? इसका जो सही जवाब होगा वो मैं खुद ही बता देना चाहती हूँ। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा निराला, यानी कि कंचन और यामिनी कभी भी निराला के भीतर झांकने न पाई। Option number A is the correct answer. Question number eleven है कि निराला जी सच्चे अर्थों में किसके मित्र थे? निराला जी जो थे ना वो सच्चे अर्थों में दिन दुखियों के मित्र थे, हमेशा दिन दुखियों की सेवा करते रहते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि दीनबंधु निराला बंगीय समाज में किस तरह घुल मिल जाते हैं? तो दीनबंधु निराला जो है ना वो दूध और मिश्री की तरह बंगीय समाज में घुल मिल जाते हैं। तो सही उत्तर क्या होगा? Option number C. अगला प्रश्न है कि मुक्ता काशी होटल छोड़कर खेमा कहाँ गया? मुक्ता काशी होटल छोड़कर खेमा जाता है एक शिक्षक के साथ। ठीक है, option number B is the correct answer. Question number fourteen है कि खेमा शीर्षक कहानी के केंद्र में है। इस कहानी के केंद्र में बाल मजदूरी है, यानी कि बाल मजदूरी को दर्शाया गया है। पंद्रह नंबर प्रश्न कि खेमा शीर्षक कहानी किस प्रथा पर करारा प्रहार करती है? तो ये कहानी जो है ना बाल मजदूरी, ये जो प्रथा है ना इस पर करारा प्रहार करती है। सोलह नंबर प्रश्न है कि खेमा कहाँ काम करता था? तो खेमा काम करता था कसारा के होटल में। सत्रह नंबर प्रश्न है कि मुक्ताकाशी होटल का मालिक कौन था? तो ऑब्वियसली बात है, मालिक था कसारा, कसारा का वो होटल था। अट्ठारह नंबर प्रश्न कि होटल का मालिक कैसा था? क्या वो कठोर था कि क्रूर था कि निर्दयी था कि उपर्युक्त सभी था? तो उपर्युक्त यानी कि ये सभी था, वो कठोर भी था, क्रूर भी था और निर्दयी भी था। तो option number D is the correct answer. उन्नीस नंबर प्रश्न है कि बाल मजदूरी की समस्या का वर्णन है खेमा में, ठीक है ना, यानी कि खेमा नाम का जो चैप्टर है उसमें। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर बीस है कि खेमा मात्र डैश डैश वर्ष का बालक है, यानी कि कितने वर्ष का बालक है? तो खेमा आप लोगों को पता होना चाहिए ये आठ नौ वर्ष का बालक है।
ठीक है, बाल श्रमिक आप यूँ कह सकते हैं। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि खेमा पर किसे दया आई? तो खेमा पर एक शिक्षक को दया आ जाती है। बाईस नंबर प्रश्न है कि खेमा पाठ की कौन सी विधा है? खेमा ये क्या है? तो खेमा एक कहानी है, ठीक है, और इस कहानी के ज़रिए बाल मजदूरी को दर्शाया गया है। कसारा ने खेमा को किस लिए फटकारा? तो कसारा जो है खेमा को चप्पल मांगने पर फटकारता है कि चप्पल चाहिए तुमको, अभी दे दूंगा सर पर चप्पल, यानी कि एक चप्पल गिराने की बात करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि खेमा के पिता की आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो खेमा के पिता की आर्थिक स्थिति अत्यंत दयनीय थी, इसी वजह से तो वो अपने बेटे को बेच देते हैं खेम कसारा के होटल में। पच्चीस नंबर जो कि चैप्टर नंबर पंद्रह और सोलह का आखिरी ये क्वेश्चन है कि खेमा होटल में क्या करता था? तो खेमा जो था वो होटल में टेबल साफ करता था, चाय वगैरह ले जाकर पिलाता था, ठीक है, और कप भी धोता था, कहा ग्राहक को चाय भी देता था। यानी कि देखिए इसका चारों ऑप्शन देखिए, सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, क्योंकि वो ग्राहक को चाय भी देता था, कप भी धोता था और टेबल भी साफ करता था। Option number D is the correct answer. तो यहाँ तक तो सोलह नंबर चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब सत्रह और अट्ठारह का यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि खुशबूदार अगरबत्तियाँ कौन बनाते हैं? तो खुश खुशबूदार अगरबत्तियाँ जो है ना वो बनाते हैं समाज के वंचित, गरीब और निसहाय लोग, ठीक है, जो कि ऐसे मतलब उन उनका घर ऐसे जगहों पर है जहाँ पर गंदी नालियाँ हैं, जहाँ पर साफ़ सफाई की कोई व्यवस्था नहीं है, वो ऐसी जगह पर और वहाँ के लोग खुशबूदार अगरबत्तियाँ बनाते हैं। दूसरा प्रश्न है कि सफलता की जननी कौन है? ऑप्शन ए में है साहस, बी में है सोच, सी में है श्रम और डी में है निराशा। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, श्रम जो है ना ये सफलता की जननी है, श्रम यानी कि मेहनत। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि खुशबू रचते हैं हाथ क्या बनाते हैं? तो खुशबू रचते हैं हाथ ये बनाते हैं खुशबूदार अगरबत्तियाँ। Option number D is the correct answer. Question number four है कि हर काम की सफलता का राज क्या है? हर काम की सफलता का राज है श्रम यानी कि मेहनत। कोई भी काम में अगर आप सफल होना चाहते हैं तो उसका कोई शॉर्टकट नहीं हो सकता है, उसमें आप लोग को श्रम यानी कि मेहनत ही करना पड़ता है। अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो बस आप लोग को श्रम यानी कि मेहनत करना पड़ेगा, कठिन मेहनत करना पड़ेगा, तब आ जा तब जाकर आप टॉपर बनेंगे, ठीक है ना। ऐसे कोई टॉपर बनने का शॉर्टकट आप ढूंढेंगे तो शॉर्टकट से कोई भी मंजिल नहीं मिलती है, और अगर शॉर्टकट से मिल भी गई तो वो ज़्यादा दिन तक चलती नहीं है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि खुशबू रचते हैं हाथ पाठ की विधा है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी कविता। ये क्या है? एक कविता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि खुशबू रचते हैं हाथ के कवि कौन है? तो कवि और विजुअली बात है अरुण कमल है। खुशबू रचते हैं हाथ, कमल, कमल ये खुशबू फूल है और फूल में ही खुशबू रहता है ना, तो ट्रिक भी बताई थी मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी। तो खुशबू रचते हैं हाथ के कवि कौन है? अरुण कमल। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि अगरबत्ती बनाने वाले लोगों पर लिखी गई कविता है कौन? खुशबू रचते हैं हाथ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
प्रश्न नंबर आठ है कि उभरी नसों वाले हाथ का अर्थ है। उभरी नसों वाले हाथ का मतलब होता है बूढ़े लोगों का हाथ, मतलब कि इसके ज़रिए बताया जा रहा है कि बूढ़े लोग हो चुके हैं, मतलब जिनका उभरा नसों वाला हाथ है, समझिए कि वो क्या, वो जो व्यक्ति है वो बूढ़ा हो चुका है। तो इसके ज़रिए यही बताने की कोशिश की जा रही है कि बूढ़े लोग हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि खुशबू रचते हैं हाथ शीर्षक पाठ का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है कि श्रम की महत्ता को प्रतिपादित करना। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ होता है, अर्थ होता है नन्हे बच्चों के कोमल हाथ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि खुशबू रचने वाले हाथ किन परिस्थितियों में रहने को विवश हैं? तो दयनीय परिस्थितियों में रहने को विवश है। Option number C is the correct answer. Question number बारह है कि बिहार की बेटी की असाधारण विशेषताओं का उद्घाटन किया गया है कौन से चैप्टर में? ऑप्शन ए में है कर्मवीर में, बी में है विक्रमशिला में, सी में है खेमा में और डी में है हौसले की उड़ान में। तो सही जवाब आप लोग को दिख ही रहा होगा, ऑप्शन नंबर डी हौसले की उड़ान नाम के चैप्टर में बिहार की बेटियों की असाधारण विशेषताओं का उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि जैनब खानम किस जिले की हैं? तो जैनब खानम याद रखिएगा वो एक शिवहर जिले की हैं। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि बिहार की बेटियां सुरक्षित हैं कि असुरक्षित है कि असाधारण प्रतिभा की धनी है कि डरपोक और कायर है? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी असाधारण प्रतिभा की धनी है। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर प्रश्न है कि मोहम्मद अब्दुल रहमान खान की पोती कौन है? तो उनकी पोती का नाम है Zainab Khanam, option number B. प्रश्न नंबर सोलह है कि सोनी किसकी बेटी है? तो सोनी जो है ना वो विष्णु शंकर तिवारी की बेटी हैं। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर प्रश्न है कि कदम किस जिले की हैं? तो कदम आप लोग को पता होना चाहिए ये मुंगेर जिले की हैं। सत्रह का ऑप्शन नंबर बी। और अठारह नंबर क्वेश्चन है कि जैनब खानम लड़कियों को क्या सिखाती हैं? तो कराटे सिखाती हैं। जैनब खानम जो है ना लड़कियों को कराटे सिखाने का काम करती हैं। और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि हौसले की उड़ान पाठ की विधा है। तो ये जो विधा है ना याद रखिएगा निबंध है। हौसले की उड़ान नाम के इस चैप्टर में ये निबंध लिखा गया है बिहार की बेटियों के ऊपर, हौसले की उड़ान नाम से। तो option number B is the correct answer, निबंध। गुड़िया किस जिले की रहने वाली है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी रोहतास जिले की रहने वाली है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि कदम पढ़ लिख कर क्या बनना चाहती है? तो वो एक डॉक्टर बनना चाहती है, अभी भी पढ़ाई जारी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि गुड़िया कहाँ के रहने वाली थी? तो ये रहने वाली थी नोखा, नोखा प्रखंड। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि अध्ययन विरोधी तत्वों को किसने धूल चटा दिया? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, कदम ने धूल चटा दिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि सोनी किस प्रतियोगिता में पहला स्थान प्राप्त की है? सही जवाब होगा option number D athletics, athlete, देखिए यहाँ पर एथलेट, एथे, एथलेटिक्स, अच्छा एथलेटिक्स प्रतियोगिता ठीक लिखा गया है, एथलेटिक्स प्रतियोगिता।
यानी कि सोनी जो है ना वो एथलेटिक्स प्रतियोगिता में पहला स्थान प्राप्त की थी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव, जो कि आखिरी प्रश्न है चैप्टर नंबर सेवनटीन और एटीन का। सवाल है कि कितने किलोमीटर पैदल चलकर गुड़िया ने नोखा के उत्प्रेरण केंद्र पहुंचकर अपना नामांकन कराया था? तो वो लगभग तेरह किलोमीटर पैदल चलकर। Option number C is the correct answer. तो यहाँ तक तो चैप्टर नंबर एटीन तक हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर उन्नीस और बीस। उन्नीस और बीस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट। देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि जननायक कर्पूरी ठाकुर थे। ऑप्शन ए में है गरीब, बी में है गरीबों का मसीहा, सी में है अमीर और डी में है अरबपति। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, गरीबों का मसीहा थे जननायक कर्पूरी ठाकुर। और दूसरा सवाल है कि अगस्त की क्रांति कब हुई? तो अगस्त की क्रांति हुई थी उन्नीस सौ बयालीस में। Option number C is the correct answer. ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि जननायक कर्पूरी ठाकुर, जननायक कर्पूरी ठाकुर जयप्रकाश नारायण की आज़ाद दास्ता के सदस्य कब बने? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बयालीस में ही। क्वेश्चन नंबर फोर है कि सन उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार के मुख्यमंत्री कौन बने थे? ऑप्शन ए में है जयप्रकाश नारायण, बी में है लालू यादव, सी में है जगन्नाथ मिश्र और डी में है कर्पूरी ठाकुर। तो जी हाँ, option number D is the correct answer, Karpoori Thakur. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि कर्पूरी ठाकुर के माता का नाम क्या था? तो उनके माता जी का नाम था राम दुलारी देवी। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि कर्पूरी ठाकुर पहली बार जेल कब गए? तो वो जेल गए थे तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में। Option number B is the correct answer. अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात डैश डैश में प्रथम आम चुनाव हुआ, यानी कि कब आम चुनाव हुआ? तो सही जवाब होगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बावन में प्रथम चुनाव हुआ था। और क्वेश्चन नंबर एट है कि कर्पूरी ठाकुर की मृत्यु कब हुई? तो उनकी मृत्यु हो गई थी सत्रह दो उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ अंठानवे रहेगा। यहाँ पर गलत ऑप्शन दे दिया गया है, ना तो ए है, ना तो बी है, ना तो सी है, ना तो डी है। सही जवाब मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, हालांकि जब ये क्वेश्चन पूछेगा तो सही ऑप्शन देगा ऑप्शन में। तो सही ऑप्शन क्या है? सत्रह दो उन्नीस सौ अट्ठासी, अट्ठासी होगा, यानी कि सत्रह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को जननायक कर्पूरी ठाकुर की मौत हो गई, यानी कि मृत्यु हो गई। अगर क्वेश्चन पूछेगा इस तरह से तो ये वाला ऑप्शन दिया रहेगा ऑप्शन में, तो जो जिस भी ऑप्शन में ये दिखाई दे सत्रह दो दो उन्नीस सौ अट्ठासी उसको टिक कर दीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि उन्नीस सौ बावन में किस पार्टी से कर्पूरी ठाकुर विधानसभा के सदस्य बने? तो सही जवाब होगा option number C, socialist party. अगला प्रश्न है कि कर्पूरी ठाकुर को गीत गाने के साथ साथ डैश बजाने का शौक था। क्या बजाने का शौक था? तो उनको डफली बजाने का बहुत ज़्यादा शौक था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि कर्पूरी ठाकुर बिहार के मुख्यमंत्री कितनी बार बने थे? वो दो बार बने थे।
प्रश्न नंबर बारह है कि कर्पूरी ठाकुर ने आईए की परीक्षा कब पास की? यानी कि वो इंटर की परीक्षा कब पास किए थे? तो पास किए थे उन्नीस सौ बयालीस में ही। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि जननायक कर्पूरी ठाकुर पाठ की विधा है, यानी कि ये क्या है? तो ये एक जीवनी है जो कि जननायक कर्पूरी ठाकुर के ऊपर लिखा गया है। कर्पूरी ठाकुर का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म हुआ था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को। Option number A is the correct answer. पंद्रह नंबर प्रश्न है कि कर्पूरी ठाकुर के पिताजी का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था गोकुल ठाकुर। तो सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कर्पूरी ठाकुर का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो राज्य का नाम आप लोग को तो खैर पता ही होगा। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी बिहार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कर्पूरी ठाकुर ने कॉलेज त्याग किया सन कितना में, किस सन में वो कॉलेज को त्याग दिए? तो उन्नीस सौ बयालीस में ही। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन है कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी के आम चुनाव में डैश डैश से कर्पूरी ठाकुर विजयी घोषित हुए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, समस्तीपुर के ताजपुर विधानसभा से कर्पूरी ठाकुर जो है ना वो विजयी घोषित हुए थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नाइनटीन की लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? तो ये सब कोई जानता है, कौन नहीं जानता है, बच्चा बच्चा जानता है कि वो झांसी की रानी थी। Option number B is the correct answer. Jhansi की रानी पाठ की विधा है, ये क्या है? तो ये एक जीवन वृत्त कविता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की झांसी की रानी ने लड़ाई लड़ी किससे? तो अंग्रेजों से। ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की झांसी की रानी किन की कविता है? झांसी की रानी ये जो कविता है ये सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी हुई कविता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि कानपुर के नाना साहब की बहन कौन थी? तो कानपुर के नाना साहब की बहन लक्ष्मीबाई ही थी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मृत्यु के समय लक्ष्मीबाई की उम्र कितनी थी? तो उनकी उम्र थी तेईस वर्ष और तेईस वर्ष में ही उनकी मृत्यु हो गई। बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी। काव्य पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहा गया है क्योंकि क्योंकि ऑप्शन ए में है भारत गुलाम था, बी में है भारत में एकता नहीं थी और सी में है भारत का इतिहास प्राचीन है और डी में है भारत की दशा से तिल और जर्जर हो चुका है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि भारत की इतिहास पुरानी है, इसी वजह से भारत को बूढ़ा भारत कहा गया है। ठीक है, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, बुंदेले हर बोले को से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। पूरा चैप्टर एकदम ज़बरदस्त अंदाज में आप लोग को पढ़ाई हूँ और आई होप पढ़े होंगे तो आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर तो दे ही रहे होंगे। वीर शिवाजी की गाथा है उसको याद जुबानी थी, काव्य पंक्ति है, किस काव्य की पंक्ति है? तो झांसी की रानी। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि लक्ष्मीबाई को किसका अवतार माना गया है?
तो इनको माना गया है दुर्गा का अवतार, ऑप्शन नंबर सी। उनतीस नंबर प्रश्न कि झांसी पर अधिकार करने के पश्चात लक्ष्मीबाई किधर की ओर बढ़ी? डैश ये खाली जगह पर आप लोगों को बताना है क्या रहेगा। तो झांसी पर अधिकार करने के पश्चात लक्ष्मीबाई जो है ना वो कालपी की ओर बढ़ी थी। और तीस नंबर प्रश्न जो कि आखिरी प्रश्न है कि काना कौन थी? तो काना जो थी ना उनकी सहेली थी। ऑप्शन नंबर बी में देखिए लक्ष्मीबाई की सहेली इज़ द करेक्ट आंसर. तो यहाँ तक हम लोग 20 चैप्टर तक कंप्लीट कर चुके हैं, 20 चैप्टर तक का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। देखिए अब मात्र तीन चैप्टर बचा हुआ है, 21, 22 और 23। तो चलिए इन तीनों चैप्टर को मिलाकर हम लोग सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद से पूरा बुक का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाने वाला है। मात्र तीन चैप्टर बचा हुआ है। दिल थामे रखिए और एकदम सब्र रखिए और अंत तक पूरा वीडियो को देखिए, एक भी क्वेश्चन को आप लोगों को मिस नहीं करना है। अब हम लोग मंजिल के बहुत करीब हैं, अब आप लोगों को छोड़कर नहीं जाना है, बीच में वीडियो को पूरा कंप्लीट करना है, अब ज़्यादा समय नहीं है। देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि चिकित्सा का चक्कर पाठ की विधा है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी, देखिए ट्वेंटी तक तो हो गया ना, चैप्टर नंबर इक्कीस, बाईस और तेईस तीनों चैप्टर को मिलाकर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। जिसका स्टार्टिंग कहाँ से हो रहा है, चैप्टर क्वेश्चन नंबर वन से कि चिकित्सा चक्कर, चिकित्सा का चक्कर पाठ की विधा है। बताइए कौन से पाठ की विधा है, आप लोगों को पता होगा ये हास्य व्यंग है, ठीक है ना। इसको पढ़कर मतलब थोड़ी बहुत इसमें कमेंट भी किया गया है, हंसी भी है इसमें चिकित्सा का चक्कर नाम के इस पाठ में, तो हास्य व्यंग है। क्वेश्चन नंबर दो है कि चिकित्सा का चक्कर के लेखक कौन है, यानी कि राइटर का नाम बताना है, तो वो है Bedhab Banarasi. Option number A will be the correct answer. अगला प्रश्न है कि चिकित्सा का चक्कर पाठ के माध्यम से लेखक ने डैश विरोधाभासियों को सफलतापूर्वक उभारा है। किस चीज़ को, मतलब किस चीज़ के विरोधाभासों को सफलतापूर्वक उभारे हैं, तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, चिकित्सा पद्धति के विरोधाभासों को जो है ना सफलतापूर्वक उभारा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि खाली जगह है यहाँ पर, यानी कि डैश चिकित्सा में अंग्रेजी दवा सुई आदि दिया जाता है, कौन सा चिकित्सा में, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजी चिकित्सा में सुई दवा वगैरह दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, रसगुल्ले छायावादी कविता की भांति सूक्ष्म नहीं थे, तो सही जवाब सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सिक्स कि किस कविता में जड़ी बूटी से बनी औषधि दी जाती है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, आयुर्वेदिक में ही, मतलब कि आयुर्वेदिक चिकित्सा में ही जड़ी बूटी से बनी दवाई दी जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि लेखक को किस समय भोजन लेने की आदत थी, तो लेखक को शाम में भोजन लेने की आदत थी। क्वेश्चन नंबर एट कि किसने कहा मुझे आज सिनेमा जाना है, तो उनकी बीवी कहती है ना, लेखक की पत्नी, तो option number B is the correct answer. Question number nine है कि लेखक लखनऊ क्यों जाना चाहते थे? तो सही उत्तर होगा बेहतर चिकित्सा हेतु वो लखनऊ जाना चाहते थे। अगला प्रश्न है कि सुदामा अपने मित्र से मिलने कहाँ गए थे? तो सुदामा अपने मित्र से मिलने के लिए द्वारिका गए थे। सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर बी। सुदामा का पैर किसने धोया? तो सुदामा का पैर धोते हैं श्री कृष्ण, उनके आंसू से ही धुल जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि सुदामा थे, सुदामा कौन थे? तो सुदामा जो थे ना वो श्री कृष्ण के बाल सखा थे, अति दीन थे और हरिभजन में लीन रहते थे। तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तेरह नंबर प्रश्न कि सुदामा चरित पाठ की विधा है, यानी कि ये क्या है, कविता है कि आत्मकथा है कि डायरी है कि कहानी है? तो सुदामा चरित ये जो चैप्टर है ये एक कविता है। Option number A will be the correct answer. अगला प्रश्न है कि सुदामा चरित के रचनाकार हैं। ऑप्शन ए में है कबीर दास, बी में है सूरदास, सी में है नरोत्तम दास और डी में है महीदास। सही जवाब होगा option number C Narottam Das. अगला प्रश्न कि सुदामा किससे मिलने द्वारिका गए थे? तो सुदामा जो है ना श्री कृष्ण से मिलने के लिए गए थे। तो सही उत्तर क्या होगा? Option number A. Question number सोलह है कि किसने सुदामा को श्री कृष्ण के पास जाने के लिए विवश किया? तो सुदामा की पत्नी जो है ना उनको विवश की थी। तो option number C is the correct answer, पत्नी ने। अगला प्रश्न है कि सुदामा की आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो सुदामा की आर्थिक स्थिति अति दीन थी, बहुत ही गरीब थे। अठारह नंबर प्रश्न है कि बचपन में कृष्ण सुदामा कहाँ पढ़ते थे? तो वो बचपन में पढ़ते थे संदीपन मुनि के पास। Option number A is the correct answer. अगला प्रश्न कि राह कौन भटक गया है? तो राह जो भटका है ना वो हिरण का बच्चा। Option number D is the correct answer, हिरण का बच्चा राह भटक गया है, राह भटके हिरण के बच्चे को, चैप्टर का नाम ही है। क्वेश्चन नंबर बीस है कि कवि हिरण के बच्चे को क्या आश्वासन देता है? तो वो आश्वासन देता है कि तुम्हारी माँ मिल जाएगी, तुम डरो मत। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इक्कीस कि हमें निराश ना होकर प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं का क्या करना चाहिए? तो हमें निराश ना होकर प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं का उपभोग करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि हिरण के बच्चे के लिए कौन दुखी था? तो हिरण के बच्चे के लिए कवि दुखी था क्योंकि वो राह भटक गया था। तेईस नंबर प्रश्न है कि राह भटके हिरण के बच्चे को कविता के रचयिता है। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी डॉक्टर नी वियतनाम, ये दिया गया है, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न कि राह भटके हिरण के बच्चे को पाठ में जीवन का अर्थ है, कौन से जीवन का अर्थ है? तो वो होगा ऑप्शन नंबर ए प्रयास करते रहना, यानी कि जीवन का अर्थ बताया गया है प्रयास करते रहना, जीवन में हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए, थकना नहीं चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि राह भटके हिरण के बच्चे को कैसी कविता है? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अत्यंत मार्मिक ये कविता है। ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न की वेदना का अर्थ क्या है? तो वेदना का अर्थ होता है पीड़ा, ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि जाड़े की रात में पहाड़ पर कौन रो रहा है? तो जाड़े की रात में पहाड़ पर हिरण रो रहा है। हिरण का बच्चा आप यूँ कह सकते हैं, जो कि रास्ता भटक चुका है। बेड़ा बनारसी कितने साल के हट्टे कट्टे आदमी थे? तो वो पैंतीस साल के हट्टे कट्टे आदमी थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। छह रसगुल्ले किसके यहाँ से आया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जो छह रसगुल्ले आए थे वो प्रसाद जी के यहाँ से आए थे। अगला प्रश्न है तीस नंबर। देखिए तीस क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच चुके हैं और मात्र दस क्वेश्चन, उसके बाद से कंप्लीट हो जाने वाला है सारा ऑब्जेक्टिव। तो बस आप लोग जुड़े रहें, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। मात्र और दो दस क्वेश्चन बचा हुआ है। तीस नंबर प्रश्न है कि लेखक की नींद कब खुली? तो लेखक की नींद खुलती है रात को तीन बजे। फटाफट आगे बढ़ते हैं और मात्र दस क्वेश्चन बचा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि डॉक्टर चूहानाथ कातर जी की फीस कितनी थी? तो चूहानाथ कातर जी की जो फीस थी ना, वो फीस थी नौ रुपया। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि डॉक्टर चूहानाथ कातर जी जिस दवाई की शीशी लेखक को दिए वह कितने आने में मिलती थी? तो वो मिलती थी अट्ठारह आने में। Option number B is the correct answer. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर थर्टी थ्री कि एक दांत उखड़वाने में कितने आने लगते थे? ऑप्शन में है एक आना, बी में है दो आना, सी में है तीन आना और डी में है चार आना। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तीन आने लगते थे। एक दांत को उखड़वाने में तीन आने लगते थे और इस तरह सभी दांत को अगर उखड़वाया जाए तो ज़्यादा पैसा हो जाएगा। यही सोचकर जो है ना लेखक वो दांत उखड़वाने के लिए नहीं जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि डॉक्टर चूहानाथ कातर जी ने एफ आर सी एस कहाँ से की थी? तो वो एफ आर सी एस किए थे लंदन से, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि लेखक बेड़ा बनारसी की क्या इच्छा थी? उनकी इच्छा क्या थी? तो उनका इच्छा था किस चीज़ की? उनकी इच्छा थी बीमार पड़ने की। थर्टी फाइव का option number A is the correct answer, क्योंकि वो कभी बीमार ही नहीं हुए थे तो इस वजह से उनको बीमार पड़ने की इच्छा थी। नरोत्तम दास हैं, क्या है नरोत्तम दास? तो ये एक कवि हैं, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि सुदामा चरित किस भाषा में लिखी गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब होगा वज्र भाषा। वज्र भाषा में, मतलब आप ये कह सकते हैं ब्रज भाषा में या फिर वज्र भाषा में सुदामा चरित जो है ना ये लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि सुदामा के पैर कैसे धुल गया? तो ऑप्शन ए में है पानी से, बी में है गंगा जल से, सी में है कृष्ण भगवान के आंसू से। तो जी हाँ, option number C is the correct answer, Krishna भगवान के आंसू से ही सुदामा के पैर धुल गए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। अब मात्र दो क्वेश्चन है, थर्टी नाइन और फोर जीरो फोर्टी, उसके बाद से कंप्लीट। तो बताइए थर्टी नाइन का सही जवाब क्या होगा? कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री बुलाने पर किस चीज़ से आए?
कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री बुलाने पर वो आते हैं पालकी से, यानी कि पालकी से आते हैं इलाज करने के लिए। और लास्ट क्वेश्चन पर हम लोग आ चुके हैं। आखिरी सवाल है कि राय कृष्णदास हफ्ते में कितनी बार दाढ़ी बनाते थे? तो वो नौ बार दाढ़ी बनाते थे, एक हफ्ते में नौ बार दाढ़ी बनाया करते थे। तो option number C is the correct answer.
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास टेंथ के नॉन हिंदी का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। यानी कि आज का ये जो क्लास था ये मैराथन क्लास था टेंथ क्लास के नॉन हिंदी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। तो ये थोड़ा सा क्लास लंबा हुआ, लेकिन आज के इस वीडियो में देखिए सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर लिए, तो कितना खुशी हो रहा है, कैसा अनुभव हो रहा है, आप लोग कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा। और जितना भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो भी कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइए कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आई और वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।